Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankariya and I am your con teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. जब MBA वाला है आपके साथ तो डरने की क्या बात। सो यस गाइज, आपने पुराना लेक्चर यानी लेक्चर नंबर थ्री देखा होगा और टाइम स्पीड डिस्टेंस के सारे बेसिक कंसेप्ट, एवरेज स्पीड और सबसे इंपॉर्टेंट रिलेटिव स्पीड को भी समझा होगा, क्योंकि अगर आपने वो टॉपिक देखा होगा तो उसमें मैंने कहा भी है गाइस कि आगे आने वाला लेक्चर होगा उसी टाइम स्पीड डिस्टेंस का 2.0, जिसमें हम देखने वाले हैं वो कंसेप्ट, वो टॉपिक्स जिसमें रिलेटिव स्पीड बहुत काम आएगा। ऑफकोर्स वो बेसिक कंसेप्ट तो काम आएगा ही, मतलब speed is equal to distance upon time, ये कहीं पर भी बदलने नहीं वाला है, वो आज भी उतना ही काम आएगा और साथ में रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट भी गाइस। तो यस कम ऑन, शुरू करते बिना किसी देरी के। और आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, टाइम स्पीड डिस्टेंस के इस 2.0 सेशन में हम क्या करने वाले हैं गाइस, चलो आ जाओ फटाफट। और अगेन एक बार वापस याद दिला दूं, डीपीपी के सॉल्यूशन में जिसको भी टेंशन आ रहा है, डरने की बिल्कुल बात नहीं गाइस, फिकर नॉट यार, हमने बोल दिया है, मैंने बोल दिया है कि जो क्वेश्चन आपको टफ लग रहे हैं उसके मैं DPP solution with live class लेकर आऊंगा किसी सैटरडे के दिन, सो डोंट वरी, ठीक है। सो बने रहो, जुड़े रहो। तो यस गाइज, आज हम क्या देखने वाले हैं, सबसे पहले तो हम देखेंगे चल छैया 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 छैया, याद आया छैया छैया गाना से, problems on train. Yes guys, train के क्वेश्चन, सर ट्रेन के क्वेश्चन क्या अलग है, किस वैरायटी के होंगे, क्या थीम होगा टॉपिक का, वो सब हम देखेंगे गाइस। और साथ में प्यार की कश्ती में लहरों की मस्ती में, कश्ती, कश्ती यानी बोट, लहरें यानी stream, problems on boats and stream guys. तो problems on train, problems on boats and stream, उसमें कैसे वो बेसिक कंसेप्ट, रिलेटिव स्पीड और ये सब चीजें यूज होगी। उसके अलावा और क्या नई बातें हम सीखेंगे, तो बने रहो गाइस आज के सेशन में। चलो सो प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन शुरुआत करते गाइस। शुरू करने से पहले कुछ बेसिक सी बातें आपको बता दूं। लास्ट टाइम हमने रिलेटिव स्पीड में क्या-क्या सीखा था गाइस। रिलेटिव स्पीड में हमने सीखा था कि सर आपने कहा था कि रिलेटिव स्पीड यानी speed of one moving object with respect to other, और ये तब पिक्चर में आती है जब दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे के रेफरेंस में मूव हो रहे हो, वेदर सेम डायरेक्शन और इन अपोजिट डायरेक्शन। तो अपोजिट डायरेक्शन की अगर बात आती है तो फिर क्या होता है, रिलेटिव स्पीड बन जाती है S one plus S two, है ना। और जब सेम डायरेक्शन की बात आती है गाइस तो रिलेटिव स्पीड बन जाती है S one minus S two. तो ये बातें मैं लास्ट लेक्चर में बोल चुका हूँ गाइस, मैं अभी भी बोलूंगा, जो सेशन, जो स्टूडेंट ये सेशन डायरेक्टली आज ही देख रहे हैं, पुराने सेशन नहीं देखे, ये अगर आप मेरी प्लेलिस्ट की बात करो तो ये सेशन नंबर चार है। बाकी जो टीचर्स है, Rahul sir, Amit Rohra sir, Amit Surana sir, उनकी भी प्लेलिस्ट है इसी चैनल पर, तो देखो गाइस। लेकिन ये सेशन के लिए मैं खास बोलूंगा कि भले ही आप मेरा lecture number one ratio proportion, partnership variation वो बाद में देख लो, लेकिन ये सेशन जानने के लिए थर्ड सेशन जरूर देख लो, जो कि टाइम स्पीड डिस्टेंस का फर्स्ट बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड था। उसके बाद फिर इसमें वापस जुड़ जाना। तो यस, ये हुआ रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट और इसको मैंने प्रॉपर एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन किया था उस सेशन के एंड में, है ना, याद है। चलो उसके बाद हमने उसी सेशन में, मैं अभी जो बातें कर रहा हूँ वो उसी सेशन की कुछ झलकियां है, वहां हमने कन्वर्जन फॉर्मूलाज देखे थे यार, जो मैंने कहा भी था कि इस वाले लेक्चर में ऑलमोस्ट हर क्वेश्चन में काम आएगा, खासकर ट्रेन वाले। तो जब भी आपको किलोमीटर पर आवर में स्पीड दी होती है और आपको उसको मीटर पर सेकंड में करना है तो सिंपली मैंने क्या कहा था, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर लो, या फिर मीटर पर सेकंड में दी है but for the sake of solution आपको किलोमीटर पर आवर में करना है तो उल्टा एटीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, या फिर किसी भी मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है तो उसको डिवाइड बाय सिक्सटी कर लो। ये सारी चीज़ें हमने वहाँ यूज़ भी की थी और यहाँ तो भर भर के यूज़ होगी गाइस। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होना ज़रूरी है। और अब हम शुरू करते हैं प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन का actual concept guys. Problems on train का एकदम धांसू एक्चुअल कंसेप्ट। अब पता है प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन में मैं आपको बताता हूँ वो थीम की, क्वेश्चन की थीम क्या होती है। क्वेश्चन आपको बोलता है कि भाई ये एक ट्रेन है, ये ट्रेन यहाँ पे एक आदमी खड़ा है, उसको क्रॉस करना चाहती है, तो मान लो इस ट्रेन की लेंथ समथिंग समथिंग है, जिसको लेंथ ऑफ ट्रेन एल टी से हम रिप्रेजेंट करेंगे, इसकी स्पीड एस टी यानी स्पीड ऑफ ट्रेन कुछ तो दी है, तो आपको लेंथ ऑफ ट्रेन दी है, स्पीड ऑफ ट्रेन दी है और एक आदमी खड़ा दिया है, और आपको बोलेगा क्वेश्चन कितना टाइम लेगा ये ट्रेन इसको क्रॉस करने के लिए। क्रॉसिंग वाले क्वेश्चन गाइस, जब जब आप बोलोगे सर ट्रेन के कुछ कुछ क्वेश्चन तो लास्ट लेक्चर में भी हमने देखे थे, देखे थे, वो बेसिक कंसेप्ट से रिलेटेड थे। ये ट्रेन के क्वेश्चन एक्सक्लूसिवली मैं कौन सी वैरायटी यहाँ कवर कराने वाला हूँ, वो जो क्रॉसिंग वाले होते हैं, है ना, यानी एक ट्रेन एक आदमी खड़ा है उसको क्रॉस करना चाहता है, तो भाई अगर आपको लेंथ ऑफ ट्रेन पता है, स्पीड ऑफ ट्रेन पता है, बताओ कितना टाइम लेगा मैन क्रॉस होने के लिए, ये ट्रेन कितने देर में, कितने सेकंड में इस मैन को क्रॉस कर देगी। हो सकता है ये मैन स्टैंडिंग है अभी फिलहाल, तो हो सकता है कभी कभार क्वेश्चन बोले मूव हो रहा है, वो भी सेम डायरेक्शन में, तो रिलेटिव स्पीड पिक्चर में आएगी, या फिर अपोजिट डायरेक्शन में तो भी रिलेटिव स्पीड पिक्चर में आएगी। कभी कभी तो हो सकता है मैन के जगह कोई दूसरी ट्रेन दे दे, मतलब मान लो हाँ मैन नहीं दूसरी कोई ट्रेन है, तो अगर ये मैं इस ट्रेन की लेंथ एल टी है, इस ट्रेन की लेंथ भी दे दी है, इस ट्रेन की स्पीड दे दी है, इस ट्रेन की भी स्पीड दे दी है, और फिर आपको बोलेगा बताओ कितना टाइम लेगी ये ट्रेन इस ट्रेन को क्रॉस होने के लिए। मतलब ज-, आप समझ रहे हो गाइज इस टॉपिक का थीम क्या रहेगा कि एक ट्रेन किसी ऑब्जेक्ट को, यस अभी जो मैं मैन यूज कर रहा हूँ, जो ट्रेन यूज कर रहा हूँ, हो सकता है इस ट्रेन के जगह एक प्लेटफॉर्म हो, एक ब्रिज हो, या टनल हो, या पोल हो, या ट्री हो, या डॉग हो, तो एक ट्रेन इन ऑब्जेक्ट को अगर क्रॉस करना चाहती है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन ये आपको बना बना कर पूछेगा। हो सकता है कभी लेंथ ऑफ ट्रेन दे दिया जाए, कभी स्पीड ऑफ ट्रेन दे दिया जाए, टाइम पूछा, कभी टाइम देकर ट्रेन की लेंथ देकर स्पीड पूछ लिया जाए, तो इस तरह वो वहीं पे खेलेगा, है ना, इसी क्रॉसिंग के वैरायटी में खेलेगा और कुछ तो चीजें देगा, कुछ तो मिसिंग रखेगा, और वो मिसिंग चीज आपको निकालनी और निकालेंगे यार। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ गाइस, मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि मेजॉरिटी स्टूडेंट अगर time speed distance में किस टॉपिक से अगर डरते हैं थोड़ा सा तो इस वाले से ज़्यादा, क्योंकि इसमें बहुत चीज़ें देखनी होती है, इसमें कंसेप्ट वैरायटी ज़्यादा होती है, क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें देखनी होती है कि भाई वो जो ऑब्जेक्ट जिसको ट्रेन क्रॉस करना चाहती है वो स्टेशनरी है कि मूव हो रहा है, मूव हो रहा है तो फिर फिर से दो बातें आती है, सेम डायरेक्शन में मूव हो रहा है या अपोजिट में मूव हो रहा है, ठीक है। कभी कभार हमें ये भी देखना होता है कि जिस ऑब्जेक्ट को हम क्रॉस कर रहे हैं उसको ट्रेन के सामने लेंथ है या विदाउट लेंथ है। मतलब अब मुझे बताओ, आपको मेरे सामने, मुझे आपके सामने लेंथ है, लेकिन हमारी लेंथ ट्रेन के सामने कोई मैटर करती है? यूँ उड़ाकर निकल जाएगी, पता भी नहीं चलेगा। तो हम ट्रेन के लिए कौन हुए? जैसे हमारे लिए चींटी है वैसे ट्रेन के लिए हम हैं, ऑब्जेक्ट विदाउट लेंथ। हमारी लेंथ ट्रेन के सामने कोई मैटर नहीं करती, हम हो गए ट्री, पोल, डॉग, ये क्या हुआ है? ऑब्जेक्ट विदाउट लेंथ। लेकिन अगर ट्रेन हमको क्रॉस कर रही तो हम विदाउट लेंथ ऑब्जेक्ट है। लेकिन अगर ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है जैसे कि train crossing platform, train crossing bridge, train crossing another train, train crossing tunnel, तो ये सारे ऑब्जेक्ट क्या हुए? विथ लेंथ। तो अब चीज़ें बदलती है। तो इसमें देखना बहुत होता है, इसलिए स्टूडेंट डरते हैं गाइज, लेकिन इसलिए डरते हैं क्योंकि ये सब चीज़ों का वो रटता रट्टा मारते हैं, ठीक है, रटते हैं इन सब चीज़ों को। तो ये नहीं करना है। मैं एक एक कंसेप्ट के साथ आपको कैसे सोच होना चाहिए, थॉट प्रोसेस होना चाहिए बताऊंगा, और मेक श्योर करूंगा कि जो मेजोरिटी स्टूडेंट को टफ लगता है वो आपको सबसे ईजी लगे। तो यस गाइस, आ जाओ मेरे साथ। तो बिल्कुल दोस्तों, सबसे पहले तो आपको रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट, मैं आपको पहले टुकड़ों में कंसेप्ट क्लियर करूंगा और फिर इन सबको मर्ज करके फॉर्मूला आपके सामने पेश करूंगा, ठीक है। तो यस, पहले तो आपने रिलेटिव स्पीड को समझ लिया। अब हम वो बात समझते हैं जो थोड़ी देर पहले मैंने कहा कहा था, विथ लेंथ विदाउट लेंथ, ठीक है। मान लो ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है, गाइज इसका इंट्रोडक्शन थोड़ा सुनो फिर क्वेश्चन चुटकी में सॉल्व होंगे। ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है, मान लो ये स्टैंडिंग मैन या फिर पोल है, स्टैंडिंग है लेकिन ना अभी फिलहाल मूविंग को नहीं हम बीच में लाते, टुकड़ों में चीज़ों को समझते हैं। तो स्टैंडिंग मैन को अगर ट्रेन क्रॉस करना चाहती है, ये रही लेंथ ऑफ ट्रेन, ये क्या है? लेंथ ऑफ ट्रेन, ठीक है। तो पहले तो मुझे आप यार कॉमन सेंस से ये बताओ कि ये मैन क्रॉस हो गया, ये हम कब बोलेंगे? ट्रेन इसको क्रॉस करना चाहती है, ये मैन क्रॉस हो गया, ये हम कब बोलेंगे? तो गाइज ये हम कब बोलेंगे? जब इस ट्रेन का लास्ट पार्ट मूव होते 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 कुछ इस कदर आगे आ जाएगा, मतलब ये ट्रेन आपको कुछ इस कदर आगे दिखेगी, ठीक है। ट्रेन को आंख ही नहीं होती है, बस आपको डायरेक्शन दिखाने के लिए, ठीक है। तो गाइज ये ट्रेन समझ रहे हो, ये ट्रेन इस मैन को क्रॉस करना चाहती थी, बट मुझे बताओ कि ये ट्रेन ने मैन को क्रॉस कर दिया, ये आप कब बोलोगे? जब इस ट्रेन का लास्ट पार्ट मूव होते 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 यहां तक आ जाए।
यानी गाइस अगर आप ठीक से देखो तो ये ट्रेन कुछ इस तरह से आगे निकल ली और पूरी तरह मैन को क्रॉस कर दी ना। पहले ये ट्रेन यहाँ थी, अब ये ट्रेन यहाँ आ गई। अब मुझे बताओ मैन को क्रॉस कर ली उसने? यस। बट इस मैन को क्रॉस करने के चक्कर में उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया? तो डिस्टेंस आपके आंखों के सामने गाइस, ये देखो, ये पार्ट के आखिरी, ये कंपार्टमेंट के आखिरी पार्ट ने मूव होते होते यहां तक आया, इतना डिस्टेंस क्रॉस किया, और यही डिस्टेंस क्या है? Length of train. तो गाइस इस वाले कंसेप्ट में भी मैंने जैसे स्टार्ट में आपसे कहा बेसिक फॉर्मूला नहीं बदलने वाला है, जो डिस्टेंस का फॉर्मूला आपने देखा था स्पीड इनटू टाइम, यही रहने वाला है, बस टर्मिनोलॉजीज बदलेगी। जैसे यार डिस्टेंस को हम डी ना बोलते हो क्या बोलेंगे? लेंथ ऑफ ट्रेन। तो इस वाले केस नंबर वन से एक चीज अब आपके दिमाग में, जैसे आपने रिलेटिव स्पीड की एक चीज बिल्कुल दिमाग में फिट कर दी है कि अगर ऑब्जेक्ट अपोजिट डायरेक्शन में मूव हो रहा है तो रिलेटिव स्पीड यानी दोनों का एडिशन, सेम डायरेक्शन में दोनों का सब्ट्रैक्शन, ठीक है। अब दूसरी बात कि जब ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करेगा जिसको लेंथ नहीं है, फॉर एग्जाम्पल मैन, यानी पर्सन, मैन हो, वुमन हो, बॉय हो, गर्ल हो, ठीक है, पर्सन, पोल, ठीक है, डॉग, ट्री एक्सेट्रा, ये टिपिकल एग्जाम्पल्स है जो पूछे जाते हैं। बट इसके अलावा भी कुछ आया तो अपना कॉमन सेंस यूज करना कि भाई वो ऑब्जेक्ट जो है वो ट्रेन के सामने कोई लेंथ मैटर करती है उसकी, अगर अंदर से आवाज आए ना तो फिर वो विदाउट लेंथ है, अंदर से आवाज आए हाँ यार इसकी लेंथ तो अच्छी खासी है, ट्रेन के लिए मैटर करेगी, तो फिर वो विथ लेंथ है, उसकी बात हम बाद में करेंगे। तो केस नंबर वन में हम बात कर रहे हैं ऑब्जेक्ट विदाउट लेंथ की, यानी ट्रेन किसी ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करना चाहती है जिसको लेंथ नहीं है ट्रेन के सामने, जैसे कि पर्सन, पोल, ट्री, डॉग। तो डिस्टेंस मतलब अगर उसको क्रॉस करना है उस मैन को तो डिस्टेंस कवर्ड क्या कंसिडर होगा? एल टी। डिस्टेंस कवर्ड क्या कंसिडर होगा? एल टी। और वो चीज़ मैंने आपको विजुअलाइज करा दी है, क्यों? क्योंकि ये मैन क्रॉस कब हुआ? जब ये लास्ट पार्ट मूव होते होते यहाँ पे आ गया, तो इतना डिस्टेंस कवर हुआ ना, और ये डिस्टेंस मतलब ही क्या है? L T, length of train. तो फर्स्ट समराइज कर रहा हूँ फर्स्ट केस को कि जब भी ऐसे ऑब्जेक्ट को हम क्रॉस कर रहे हैं जिसको लेंथ नहीं है, विदाउट लेंथ है, तो distance covered is equal to L T, ठीक है, distance covered is equal to L T, अगर कुछ ट्विस्ट ना हो। अब वो ट्विस्ट क्या हो सकते हैं वगैरह वगैरह, उसकी बात हम बाद में करेंगे, अभी तो मैं फाउंडेशन एकदम बेसिक से उठा रहा हूँ, ठीक है। Now case number two guys, case number two, अगर मान लो ये अगेन हमारी ट्रेन है, ठीक है, और यहाँ पे ये बड़ा सारा ब्रिज है, अगर मुझे बताओ ये ट्रेन इसको क्रॉस करना चाहती है, पहली बात तो अब ये ब्रिज देख के आप समझ गए होंगे कि यार ये डेफिनेटली विथ लेंथ है, तो ऐसे टिपिकल, तो केस नंबर क्या था? विदाउट लेंथ, विदाउट लेंथ, और वो टिपिकल एग्जांपल क्या है मैंने आपके सामने पेश की है। अब केस नंबर टू क्या है? विथ लेंथ। और ऐसे कौन से टिपिकल ऑब्जेक्ट है जो ट्रेन के सामने यूज होते हैं क्वेश्चन में, जिनको ट्रेन के सामने लेंथ होती है? तो train crossing bridge, train crossing tunnel, train crossing platform, train crossing another train, another train etcetera.
ठीक है। तो bridge, platform, another train, tunnel, ये सारे ऑब्जेक्ट वो है जिनको ट्रेन के सामने लेंथ होती है। तो अब मुझे बताओ गाइस, जैसे आपने यहाँ बताया कि इस ट्रेन ने मैन को क्रॉस किया, ये कब हुआ? जब ये पार्ट मूव होते होते यहाँ तक आ गया। अब क्या अब क्या बोलते हो कि यार ये ट्रेन इस ब्रिज को क्रॉस कब करेगी? मतलब आप पूरी तसल्ली के साथ कब बोल दोगे कि हाँ सर ट्रेन ने ब्रिज को क्रॉस किया? गाइस जब इस ट्रेन का ये लास्ट पार्ट मूव होते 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 यहाँ पे आ जाए, मतलब गाइस ये ट्रेन कुछ इस तरह से आपको दिखे, समझ रहे हो? ये ट्रेन आपको मूव होते होते यहाँ तक आ गई, समझ रहे हो? पूरी तरह ब्रिज क्रॉस हो गया, ये पार्ट यहाँ से यहाँ तक आ गया। देखो अब सिर्फ ट्रेन है, कहीं पर भी ब्रिज दिख रहा है, ब्रिज क्रॉस हो गया। मतलब ट्रेन ने कितना डिस्टेंस कवर किया? इतना डिस्टेंस। और ये डिस्टेंस मतलब ही क्या है गाइस? ये डिस्टेंस है दो चीजों का लेंथ, एक तो ये लेंथ जिसको हम क्या बोलते हैं लेंथ ऑफ ट्रेन, और एक ये लेंथ जिसको हम बोलते हैं length of object, LO. Terminology समझो, एलटी मतलब क्या? लेंथ ऑफ ट्रेन, एलओ मतलब क्या? Length of object. अब ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता था, ब्रिज के जगह टनल हो सकता था, प्लेटफॉर्म हो सकता था, अनदर ट्रेन हो सकता था। तो इसकी लेंथ को हम कंसिडर करेंगे, बराबर। तो ये टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा? ये पार्ट मूव होते होते यहाँ तक आया, मतलब इतना डिस्टेंस कवर करना पड़ा तब जाके वो ऑब्जेक्ट पूरा क्रॉस हुआ। और मैंने कहा ना ये टिपिकल क्रॉसिंग वाली वैरायटी में कवर करा रहा हूं आज। तो कितना डिस्टेंस कवर करना पड़ा? L T plus L O. कितना guys? L T plus L O, समझे? तो दो बात समराइज कर रहा हूं कि जब भी ट्रेन ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस करती है जिसको लेंथ नहीं है तो डिस्टेंस कवर्ड क्या होगा? सिर्फ एल टी। ठीक है, मैं अभी फिर फिलहाल कोई भी गूगली ट्विस्ट नहीं ला रहा हूं बीच में, एकदम सिंपल फाउंडेशन। तो ऐसा ऑब्जेक्ट जिसको लेंथ नहीं है एल टी, और जब ट्रेन ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है जिसको लेंथ है तो डिस्टेंस कवर्ड क्या आएगा? एल टी प्लस एल ओ। क्या आएगा? एल टी प्लस एल ओ। ठीक है, तो आपने पहली बात क्लियर करी कि रिलेटिव स्पीड में कब प्लस करते कब माइनस करते। और ये रिलेटिव स्पीड क्या होती है? जब दोनों ऑब्जेक्ट मूविंग है। मान लो ट्रेन चल रही है, पोल खड़ा है, पोल थोड़ी मूविंग होता है ना, पोल बचपन से स्टेशनरी है, ब्रिज बचपन से स्टेशनरी है, है ना। तो गाइज जब ऐसा सिचुएशन आएगा कि ट्रेन ऐसे ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है जो मूविंग है ही नहीं, तो रिलेटिव स्पीड पिक्चर में आएगी ही नहीं, तब सिर्फ एक ही स्पीड पिक्चर में होगी खुद ट्रेन की। तो ये बात भी समझो जो मैंने लास्ट लेक्चर में बेशक कहा ही है कि रिलेटिव स्पीड तभी पिक्चर में आएगी जब दोनों ऑब्जेक्ट मूविंग है, यानी ट्रेन भी और ऑब्जेक्ट भी। अगर ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है तो फिर तो जो ट्रेन की स्पीड है वही स्पीड है उस क्वेश्चन में, ठीक है। और दूसरी बात मैंने कवर की लेंथ की, तो लेंथ में दो केस, जब विदाउट लेंथ है तो डिस्टेंस एल टी, जब विद लेंथ है तो distance L T plus L O. और गाइस इसी के साथ अब हम शुरुआत करते हैं एक्चुअल उन फॉर्मूलाज की, एक्चुअल उन केसेस की जो अब आपकी नैया पार करेंगे इस कंसेप्ट में, प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन में। तो यस, अब मेरे साथ बने रहो, छह फॉर्मूलाज बताऊंगा, लेकिन छह की छह फॉर्मूला लॉजिकली जस्टिफाई करूंगा, रटना नहीं है। केस देखो, सबसे first case, case number one, train crossing.
Train crossing stationary object, मतलब इस बार ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है, ठीक है, मतलब वो मूव नहीं हो रहा है, तो रिलेटिव स्पीड पिक्चर में आएगी नहीं। तो train crossing stationary object without length, क्या ले रहे हैं हम सबसे पहले? विदाउट लेंथ। बिल्कुल आप लिख लो इन फॉर्मूलाज को गाइस। यार मैंने आपसे कहा मेन फॉर्मूला ये रहने वाला है, speed into time is distance. लेकिन अब मुझे बताओ विदाउट लेंथ, जैसे मैंने बोला आपको क्या याद आ रहा? आपको याद आ रहा है ये वाला केस? अच्छा हमने वो मिटा दिया, ठीक है। आपको याद आ रहा है, आपने तो नोटबुक में लिखा होगा, अभी जो मैंने बताया था कि जब ट्रेन एक मैन को, स्टैंडिंग मैन को क्रॉस कर रही थी, तो स्टैंडिंग मैन यानी स्टेशनरी था ना, तो ये वाली केस बनी। तो स्पीड क्या आएगी मुझे बताओ, जब मैन मूव हो ही नहीं रहा है, स्टैंडिंग मैन हो सकता है, पोल हो सकता है, क्योंकि विदाउट लेंथ बोला मैंने, तो विदाउट लेंथ में कौन कौन आता है, आपने अभी एग्जाम्पल देखे, ट्री हो सकता है। तो गाइज जब वो मूव हो ही नहीं रहा है तो स्पीड क्या होगी? अभी मैंने कहा कि whenever object is non moving तो जो स्पीड ऑफ ट्रेन होगी वही उस क्वेश्चन में स्पीड कंसीडर होगी। तो स्पीड क्या होगी? एस टी। एस टी मतलब क्या? स्पीड ऑफ ट्रेन। ये सिंबल समझो, हाँ, एस टी जब भी बोलूंगा मैं, इसका मतलब होता है स्पीड ऑफ ट्रेन, ठीक है। एस ओ मतलब क्या होगा? Speed of object. L T मतलब क्या होगा? लेंथ ऑफ ट्रेन। जो बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दो, हैंडराइटिंग पे नहीं, ठीक है। तो एल टी मतलब लेंथ ऑफ ट्रेन और एल ओ मतलब क्या? Length of object. हमें कुछ थ्योरी नहीं लिखनी, आपको सिस्टमेटिक नहीं बताना है, हमें कंसेप्ट और उसको कैसे अप्लाई करना है क्वेश्चन पे, वो खास शुरुआत करनी है फास्ट। तो यस गाइस, तो यहाँ पे जो भी खिलवाड़ होगी ना वो स्पीड में होगी और डिस्टेंस में होगी। आपने स्पीड देखा, स्टेशनरी रहा तो सिर्फ एस टी, रिलेटिव रहा तो फिर देखो अपोजिट है या सेम। आपने डिस्टेंस देखा, विदाउट लेंथ है तो एल टी, विथ लेंथ है तो L T plus L O. Time में गाइस कोई भी टेंशन नहीं है, टाइम बिल्कुल टी ही लिखो, टाइम में कोई हेडेक नहीं है। तो यस, अगर ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है तो स्पीड आएगी एस टी इंटू टाइम, और विदाउट लेंथ के लिए डिस्टेंस क्या होता है? एल टी। ये बन गया आपका फर्स्ट फॉर्मूला। अभी मैंने आपसे बताया था case number one, without length के लिए डिस्टेंस होगा एल टी, ये बन गया formula number one. Now formula number two guys, अब हम train crossing, train crossing stationary ही लेते हैं, अभी भी स्टेशनरी ही लेते हैं, लेकिन कौन सा? विथ लेंथ। इस बार हम लेंगे विथ लेंथ, ठीक है, स्टेशनरी ही है। तो मुझे बताओ गाइस, अगर ऑब्जेक्ट स्टेशनरी तो रिलेटिव तो आएगा ही नहीं, तो स्पीड क्या होगा? अगेन यही फॉर्मूला, स्पीड होगा स्पीड ऑफ ट्रेन, क्योंकि स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है तो जो ट्रेन की स्पीड बस वही क्वेश्चन में स्पीड इनटू टाइम, टाइम में कोई हेडेक ही नहीं। लेकिन अगर विथ लेंथ है तो केस नंबर टू जस्ट थोड़ी देर पहले की याद करो, विथ लेंथ में ब्रिज को हम क्रॉस कर रहे थे, स्टेशनरी था लेकिन विथ लेंथ था, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा? L T plus L O.
यार स्टूडेंट डायरेक्ट ये फॉर्मूलाज रटते हैं और पता ही नहीं एल टी क्या एल ओ क्या, कब plus L T plus L O लेना है, कब एल टी लेना है, कब सिर्फ एस टी लेना है, कब S T minus S O लेना है, कब प्लस लेना है, ये पता ही नहीं उनको, तो रट के क्या हो जाएगा। ठीक है, तो यस, पहला केस ट्रेन स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को क्रॉस कर रही है, हमने देखा विदाउट लेंथ, ये रहा फॉर्मूला, विथ लेंथ ये रहा formula. Guys come on, next दो फॉर्मूलाज हो गए। नाउ फॉर्मूला नंबर तीन, जिसमें दो अलग अलग केसेस बनेगी। ट्रेन क्रॉसिंग, अब स्टेशनरी का हमने दोनों देख लिया, विदाउट लेंथ विथ लेंथ। अब मूविंग का देखते हैं, मूविंग ऑब्जेक्ट, पहले हम देखेंगे विदाउट लेंथ। तो guys moving object without length में क्या क्या एग्जांपल हो सकते हैं? पर्सन, पर्सन तो स्टेशनरी भी रह सकता है, मूव भी हो सकता है। डॉग, डॉग स्टेशनरी भी रह सकता है, मूव भी हो सकता है, तो इस बार मूविंग है। और मूविंग जब भी होगा, पिक्चर में दो बातें आती है, एक whether they are moving in opposite direction, मतलब ट्रेन और ऑब्जेक्ट ये अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, या फिर they are moving in same direction. Same direction मतलब ट्रेन और ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। ठीक है, तो गाइज अब मूविंग है इसलिए, और जब भी मूविंग है तो relative speed comes into the picture. ठीक है, तो अगेन मेन फॉर्मूला यही रहेगा, speed into time is distance, लेकिन स्पीड कौन सी आएगी? रिलेटिव। तो अपोजिट के लिए रिलेटिव क्या होगी? Speed of train plus speed of object. जो आप S one plus S two बोलते थे, यहाँ हम क्या बोलेंगे? Speed of train plus speed of object, S T plus S O. Time में कोई हेडेक ही नहीं, इनटू टाइम। और अगर गाइज विदाउट लेंथ है तो डिस्टेंस क्या आएगा? सिर्फ एल टी, सिर्फ एल टी। और यहाँ पे फॉर्मूला कहाँ बदल जाएगा? सेम डायरेक्शन में रिलेटिव स्पीड क्या होती है? S T minus S O, finish, बस इतू सा change, into time is equal to, again without length के लिए डिस्टेंस क्या आएगा? एल टी। हो गए वो दो और ये दो, चार फॉर्मूलाज। अब बचे लास्ट केस, लेकिन इसमें भी दो फॉर्मूलाज आएंगे। तो यार ट्रेन क्रॉसिंग मूविंग में आपने विदाउट लेंथ देख लिया, अब क्या देखेंगे हम? विथ लेंथ, और खेल खत्म। और फिर फटाफट क्वेश्चन, और देखो कितने शानदार तरीके से आप उसको कॉन्फिडेंटली अब करोगे विथ लेंथ। तो गाइस अगेन जैसे उसने मूविंग बोला, पिक्चर में आई दो बातें, अपोजिट और सेम डायरेक्शन। तो अपोजिट डायरेक्शन के लिए स्पीड क्या हो जाएगी? Relative speed S T plus S O. Same direction के लिए क्या हो जाएगी? S T minus S O. ये हो गया स्पीड। टाइम में मैंने कहा कोई पंगा ही नहीं है, टाइम एज इट इज लिखो। और अगर विथ लेंथ है तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा? हमने देखा case number two, L T plus L O, L T plus L O. बस फर्क क्या हुआ दोनों फॉर्मूला में, यहाँ अपोजिट के लिए स्पीड में एडिशन किया, यहाँ माइनस किया।
तो फिनिश, ये छह फॉर्मूला और ये टॉपिक ओवर। लेकिन ये छह फॉर्मूला आपको लॉजिकली समझ के क्वेश्चन में अप्लाई करना है। तो क्वेश्चन पढ़ते समय आपको क्या क्या देखना होगा, सबसे पहले तो भाई वो विथ लेंथ है या विदाउट लेंथ है ना। तो विथ लेंथ के लिए L T plus L O distance ले लो और विदाउट लेंथ के लिए एल टी। दूसरा आपको क्या देना है कि वो मूविंग है कि स्टेशनरी, अगर स्टेशनरी है तो स्पीड क्या आएगी, सिर्फ एस टी, और अगर मूविंग है तो फिर अब तीसरी बात देखना होगा कि whether they are moving in opposite या सेम। अपोजिट के लिए स्पीड होगी S T plus S O और सेम के लिए S T minus S O. Done guys. तो यस, ये है आपके दो फॉर्मूलाज और ये दो और दो चार, फिनिश, क्लियर। तो नोट डाउन कर लो और अब देखो क्वेश्चन का सॉल्यूशन एकदम झटके फटके में। कम ऑन गाइस, सबसे first question, two trains 132 metre and 108 metre long are running in opposite direction. दोनों ट्रेन है इस बार, मतलब वो ट्रेन भी ट्रेन ही है जो क्रॉस करने वाली है और ऑब्जेक्ट भी ट्रेन ही है, यानी ट्रेन क्रॉसिंग अनदर ट्रेन, ये वाला केस बन गया ये। मतलब मान लो ये हमारी ट्रेन है जिसको हम एस टी बोलेंगे जिसके स्पीड को, और ये है वो ऑब्जेक्ट जिसके स्पीड को हम एस ओ बोलेंगे, और दोनों मूविंग है गाइस। क्लियर बोला है क्वेश्चन ने, रनिंग, रनिंग मतलब दोनों मूविंग है, यानी रिलेटिव स्पीड पिक्चर में आएगी, और अगर रिलेटिव स्पीड आएगी तो फिर डायरेक्शन मैटर्स अ लॉट, और क्लियर बोल दिया है अपोजिट डायरेक्शन। तो ये तो फिक्स हो गया कि हम स्पीड क्या लेंगे, S T plus S O into time is equal to distance. Distance definitely क्या होगा गाइस, हमें दिख ही रहा है ट्रेन क्रॉसिंग अनदर ट्रेन, यानी विथ लेंथ, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, L T plus L O. ये हो गया यार फॉर्मूला, ये हो गया फॉर्मूला। बस अब क्वेश्चन से डेटा लो, बस कंसिडर क्या करना है उन डेटा का यूनिट। मैंने कहा था यूनिट का प्लेटफॉर्म सेम चाहिए। अगर आपका लेंथ यानी कि डिस्टेंस मीटर में है, टाइम सेकंड में चाहिए, तो स्पीड भी मीटर पर सेकंड में ही होना, और नहीं है तो कन्वर्ट करो। ये आपको अब यहाँ पे इस टॉपिक में बहुत ध्यान से देखना होगा। तो दो ट्रेन, एक की लेंथ 132 दे दी है, तो चलो हम इसको एल टी मान लेते हैं 132, ठीक है, एंड दूसरा का एल ओ दे दिया आपको 108, ठीक है। अपोजिट डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं at the rate of 32 and another at the rate of 40। तो ये हो गई speed S T 32 and S O 40। But guys हमें लेनी है S T plus S O, तो 32 प्लस 40 कितना हुआ 72। लेकिन गाइज आप ठीक से देख रहे होंगे कि ये किस में है, मीटर में, ये किस में है, मीटर में। डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, है ना। तो दोनों लेंथ मीटर में है तो स्पीड किलोमीटर पर आवर में कैसे चलेगी, स्पीड भी किसमें चाहिए, मीटर पर सेकंड में। और ये आपने सीखा है गाइस कि किसी भी किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में करना है तो आंखें बंद करके फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई कर लो, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड।
तो गाइज मुझे बताओ, मैंने जैसे स्पीड को ऐड किया, अपोजिट डायरेक्शन है तो ऐड करूंगा 32 किलोमीटर पर आवर और 40 kilometre per hour, 72 kilometre per hour into क्या कर दे रहा हूँ तुरंत फाइव बाई एटीन। जैसे मैंने इंटू फाइव बाई एटीन किया, ये किस में बन गई स्पीड, मीटर पर सेकंड में। आप चाहे तो इसको भी सेपरेटली कर सकते हो, इंटू फाइव बाई एटीन इसको भी कर सकते हो, लेकिन डबल मेहनत क्यों करें जब दोनों स्पीड पता है, पहले ऐड कर लो फिर इंटू फाइव बाई एटीन करो। अगर सेम डायरेक्शन होता तो माइनस करते फिर इंटू फाइव बाई एटीन करते, है ना। चलो इंटू, खैर क्वेश्चन आपको पूछ रहा है टाइम, है ना। From the moment they meet they will cross each other in, from the moment they meet, देखो यहाँ मिले हैं वो, यहाँ मिले हैं ना, they will cross each other, अब एक दूसरे को क्रॉस करना चाहते हैं, तो यस आपके सामने है केस पूरा, train crossing moving object coming from opposite direction with length. और इसके लिए कौन सा फॉर्मूला काम आएगा गाइस, इसके लिए जो हमने लिखा है वो कौन सा फॉर्मूला था, डेफिनेटली वो फॉर्मूला हमारा यहाँ था, train crossing moving object coming from opposite direction with length, ये वाला फॉर्मूला, और वही तो हमने लिखा है वहां पर गाइस, वही हमने लिखा है, ठीक है। तो यस इंटू फाइव बाई टेन क्यों किया, अब ये पूरा मीटर पर सेकंड में हो गया, टाइम हमें निकालना है। एल टी कितना दिया है एक सौ बत्तीस, वन थर्टी टू मीटर में ही है, कोई टेंशन नहीं, और ये वन जीरो एट गाइस, मतलब ये सारा मीटर में, ये मीटर पर सेकंड में, तो आपका टाइम किस में आएगा, सेकंड में, और ऑप्शन भी देखो सारे सेकंड्स में है। अब बन गई बात, तो देख लो 18 ने इसको डिवाइड किया, four into five twenty into T, और ये हो गया टू फोर्टी। तो गाइस जीरो जीरो कटा, twenty four upon two, twelve second. Answer कितना बना, ट्वेल्व सेकंड। फॉर्मूला ने काम एकदम आसान कर दिया, लेकिन यहाँ पे चैलेंज क्या है, यही तो चैलेंज है कि क्वेश्चन पढ़ के उन छह फॉर्मूलाज में से कौन सा फॉर्मूला यूज होगा वो समझना। और वो समझने के लिए वापस दोहरा रहा हूँ तीन बातें। एक तो वो देखो विथ लेंथ है कि विदाउट, उससे आपका डिस्टेंस क्लियर हो जाएगा, डी क्या लेना है। दूसरा मूविंग है कि स्टेशनरी, उससे आपका स्पीड का मैटर क्लोज हो जाएगा। और तीसरा अगर मूविंग है तो अपोजिट है या सेम डायरेक्शन, अपोजिट के लिए एडिशन रिलेटिव में और सेम के लिए सब्ट्रैक्शन। कम ऑन गाइस, चलो। अ ट्रेन 125 मीटर लॉन्ग, ये हो गया length of train, is running at 50 kilometre per hour, ये हो गया स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर। लेकिन याद रहे ये मीटर में है, ये किलोमीटर पर आवर में है। इन व्हाट टाइम, टाइम पूछा है फिर से, और देखो सारे ऑप्शन सेकंड्स में है, मतलब मीटर पर सेकंड को ज़्यादा भाव देना है यहाँ पे। In what time will it pass a man running, man बोल दिया, जैसे उसने मैन बोल दिया गाइज ये क्या हो गया, विदाउट लेंथ। जैसे उसने मैन बोल दिया ये हो गया विदाउट लेंथ, ठीक है, यानी डिस्टेंस क्या आएगा सिर्फ एल टी। बट रनिंग है मतलब मूविंग है, यानी कि रिलेटिव स्पीड आएगी, और रिलेटिव स्पीड जानने के लिए समझो डायरेक्शन अपोजिट है कि सेम। तो मैन की, यानी कि इस बार ऑब्जेक्ट मैन है और मैन की स्पीड जो दे दी है उसको हम क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट की स्पीड को हम बोलते हैं एसओ, ठीक है। तो in the same direction guys, जैसे उसने सेम डायरेक्शन बोल दिया रिलेटिव स्पीड क्या बनी, S T minus S O.
Speed into time is distance, लेकिन स्पीड क्या बनी for same, S T minus S O into time and distance क्या आएगा, सिर्फ एल टी, क्योंकि विदाउट लेंथ है। पिछला क्वेश्चन विथ लेंथ था, ट्रेन क्रॉसिंग अनदर ट्रेन, इसलिए L T plus L O लिया, इस बार सिर्फ एल टी। तो गाइज एल टी दिया है मीटर में, टाइम हमें चाहिए सेकंड में, तो ये जो आपकी दोनों स्पीड है ना, 50 kilometre per hour and 5 kilometre per hour, पहले तो उनका माइनस कर दो 45 और तुरंत फाइव बाई एटीन कर लो, मतलब ये किसमें हो गई मीटर पर सेकंड में। टाइम हमें निकालना है और एल टी हमें पता है, एल टी कितना दिया है 125, हो गया गाइस। अब क्या कर लो, नाइन टू ज़ार नाइन फाइव ज़ार, तो five into five twenty five upon two T, one twenty five हो गया। अगर टी निकालना है तो ये जो ट्वेंटी फाइव अपॉन टू है उधर जाके क्या कर लेगा, रेसिप्रोकल। ट्वेंटी फाइव अपॉन टू उधर जाके क्या हो जाएगा गाइस, रेसिप्रोकल, तो टू बाई ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव का टेबल बाय हार्ट है हमारे, so twenty five five are one twenty five, five into two ten seconds. Answer क्या आया, सेकंड में चाहिए था टेन सेकंड्स। चमका गया एकदम जबरदस्त गाइस, चमक रहा है ना। चलो, two trains of equal length, देखो इस बार दो ट्रेन है, मतलब ट्रेन भी ट्रेन है ऑब्जेक्ट भी ट्रेन है, और दोनों की लेंथ इक्वल है। एक को हम एल टी बोलते हैं एक लेंथ को, एक को एल ओ बोलते हैं, और दोनों इक्वल है, दोनों इक्वल है। कितनी है फिलहाल नहीं पता। आर रनिंग ऑन पैरेलल, दोनों मूविंग है, तो भाई रिलेटिव स्पीड और कौन सा डायरेक्शन दे दिया है, same direction. Are running on parallel line in the same direction at the rate of 46 and 36, तो एक की स्पीड आपको दे दी है 46। देखो हम हमेशा S T minus S O करते हैं, जब सेम डायरेक्शन है तो हम क्या करते हैं S T minus S O, और आपको मालूम है स्पीड कभी भी निगेटिव नहीं आनी चाहिए, तो इसलिए एस टी हमेशा बड़ी को ही बोलो और एस ओ हमेशा छोटी स्पीड को बोलो जब सेम डायरेक्शन हो। I repeat, अपोजिट में फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अपोजिट में हम ऐड ही करते हैं, लेकिन जब माइनस करते हैं तो उतना थोड़ा सा अलर्ट आप रहो कि जब आपको एस टी और एस ओ देना है स्पीड्स को, और दो स्पीड है, अब दोनों ट्रेन है, है ना, दोनों ट्रेन है, तो यार एक की स्पीड, अब ट्रेन है यार दोनों, कौन किसको क्रॉस कर रहा है उसमें से ट्रेन किसको बोले ऑब्जेक्ट किसको बोले, ये कंफ्यूजन होता है। तो सेम डायरेक्शन में कंफ्यूजन दूर करने का सबसे सिंपल तरीका मैं जो बोल रहा हूँ दिमाग में डालो, जो फास्टर है उसको एस टी बोलो, जो स्लोअर है उसको एस ओ बोलो, खत्म। सेम के लिए अपोजिट में फर्क नहीं पड़ेगा, है ना, अपोजिट में ऐड ही करना है, किसी को कुछ भी बोल दो, लेकिन सेम के लिए faster should be S T, slower should be S O, क्योंकि ये सब्ट्रैक्शन हमें हमेशा क्या चाहिए, पॉजिटिव। तो यस, एस टी हो गया 46 किलोमीटर पर आवर, एस ओ हो गया 36 किलोमीटर पर आवर, दोनों किसमें है, किलोमीटर पर आवर में। लेकिन आपको the faster train passes the slower train in 36 second, time दे दिया है सेकंड में, और पूछा क्या है, टाइम दे दिया है आपको सेकंड्स में गाइस 36 सेकंड, और पूछा है क्वेश्चन ने लेंथ ऑफ ईच ट्रेन, और ऑप्शन सारे मीटर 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 में है। तो मीटर और सेकंड का थोड़ा सा फिर से क्या है, ज़्यादा मेजोरिटी, तो इन दोनों को आप क्या कर लो, मीटर पर सेकंड में कर लो। बट ये केस कौन सी बनी, ये केस बनी हमने जो चार केसेस देखे थे उसमें से थर्ड वाली case, train crossing moving object coming in the same direction या going in the same direction without length, ठीक है, सॉरी विथ लेंथ। तो ये, अ, विदाउट लेंथ नहीं है, ये विथ लेंथ वाला है, तो ये थर्ड वाला नहीं है, फोर्थ वाला केस बना। तो फोर्थ वाला केस जो हमने देखा था ना, train crossing moving object going in the same direction with length, है ना। तो यहाँ पे देखो मूविंग है, सेम डायरेक्शन है, और क्या है सबसे इंपॉर्टेंट, विथ लेंथ है। तो come on guys, S T speed क्या होगा, S T minus S O into time is equal to L T plus L O. अब देखो ना ही हमें एल टी पता है ना ही एल ओ पता है, लेकिन क्वेश्चन ने पूछा भी वही है, find length of each train. अब दोनों की तो सेम ही है, दोनों की लेंथ हमें नहीं पता लेकिन दोनों की सेम है, तो एक की भी आ गई तो दूसरे की वही रहेगी, इसलिए ऑप्शन देखो एक ही दिया है आपको, ऑप्शन दो दो नहीं दिए है क्योंकि दोनों की सेम ही है। तो फिलहाल तो दोनों अननोन है, तो गाइज मैं इसी को एक्स मान लूँ, एल टी भी एक्स है तो एस, अ, एल ओ भी क्या हुआ एक्स। तो चलो आ जाओ, S T minus S O, forty six minus thirty six, same direction है तो माइनस करेंगे तो ये कितना हुआ टेन, लेकिन ये टेन क्या हुआ किलोमीटर पर आवर, हमें चाहिए मीटर पर सेकंड, एक सेकंड में फाइव बाई एटीन से ये हो गया पूरा ब्रैकेट मीटर पर सेकंड में, इंटू टाइम दे दिया है थर्टी सिक्स सेकंड, एल टी भी एक्स है एल ओ भी एक्स है, खत्म। एटीन टू जार, ten into five fifty, fifty into two hundred, x plus x two x, तो टू एक्स अगर हंड्रेड है गाइस तो एक्स कितना मिला fifty metre. Length of each train क्या हुआ गाइस फिफ्टी मीटर। चमका क्या, एकदम आसान। तो ये कौन सा केस बना, फोर्थ वाला, सेम डायरेक्शन वाला, object with length going in same direction. Come on, a 200 metre long train crosses another one travelling in opposite direction. इस बार देखो अपोजिट डायरेक्शन है, ठीक है, इस बार अपोजिट है, लेकिन अगेन इस बार भी ऑब्जेक्ट ट्रेन है क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन से आ रहा है। तो एक 200 मीटर लॉन्ग, तो एल टी में ले लेता हूँ 200 मीटर, क्रॉसेस अनदर वन जिसका लेंथ फिलहाल नहीं पता है ना, अपोजिट डायरेक्शन से आ रही है इन 15 सेकंड, टाइम दे दिया है 15 सेकंड, तुरंत डेटा लिख लिया। If length of another train, लो भाई साहब अनदर ट्रेन का भी लेंथ दे दिया, तो इसके इस लेंथ को हमने एल टी बोल दिया तो दूसरे ट्रेन के लेंथ को एल ओ बोल देते हैं, है ना। And the speed of both the train are equal. Guys पिछले एग्जाम्पल में लेंथ इक्वल थी, इस बार स्पीड इक्वल है, यानी एस टी यानी स्पीड ऑफ ट्रेन नहीं पता, एस ओ नहीं पता, लेकिन दोनों सेम है।
ठीक है, दोनों सेम है। बट गाइस देखो लेंथ मीटर में है, मीटर में है, टाइम सेकंड में है, तो अगर आप as it is data use करोगे तो पहले आपको स्पीड किसमें मिलेगी, मीटर पर सेकंड में। लेकिन इस बार ठीक से देखो, find the speed of train बोला है, लेकिन सारे ऑप्शन किलोमीटर पर आवर में। तो आप भले ही पहले स्पीड मीटर पर सेकंड में निकाल लो, लेकिन जो आंसर आएगा गलती से ऑप्शन में वो मत ढूंढना, नाराज हो जाओगे, सैड हो जाओगे, क्योंकि आंसर मैच नहीं करेगा, है ना। क्योंकि आंसर मैच करेगा भी कैसे, आप इस डेटा से जो स्पीड निकालोगे वो मीटर पर सेकंड में निकलेगी या किलोमीटर पर आवर में, तो इंटू एटीन बाई फाइव कर लेंगे यार एंड में, ठीक है। चलो आ जाओ। तो ये केस कौन सी हुई, अगेन फोर्थ वाली ही, जो हमने चार केसेस देखी थी उसमें से फोर्थ वाली, लेकिन opposite direction. Train crossing moving object in opposite direction with length, तो विथ लेंथ है तो L T plus L O, ये हुआ आपका डिस्टेंस, ठीक है, L T plus L O, ये हुआ आपका डिस्टेंस। नाउ यहाँ तो टी होता है, और अब अपोजिट डायरेक्शन की स्पीड क्या होती है, S T plus S O. Guys हमें एस टी भी नहीं पता, एस ओ भी नहीं पता, इस बार इसको एक्स ले लेते हैं, तो ये भी एक्स, ये भी एक्स, ये कितना हुआ टू एक्स। टाइम कितना दे रखा है फिफ्टीन सेकंड, टाइम दे रखा है फिफ्टीन सेकंड, तो टू एक्स इंटू फिफ्टीन। अब एल टी दिया है दो सौ और एल ओ दिया है तीन सौ, तो गाइज इन दोनों का एडिशन कितना हुआ दो सौ और तीन सौ, फाइव हंड्रेड। और ये जो फिफ्टीन इस टू एक्स को मल्टीप्लाई कर रहा है, गाइज मुझे बताओ टू इंटू फिफ्टीन थर्टी होता है ना, मतलब ये कितना हो गया थर्टी एक्स, एक साथ में उसको कर दो, ये टू एक्स तो क्या हुआ अपोजिट डायरेक्शन है इसलिए S T plus S O, तो दोनों का सेम है, क्वेश्चन ने क्लियर बोल दिया speed of both the train are equal, तो x plus x two x, ठीक है। ये भी सेकंड में है, ये मीटर में, ये मीटर में, तो इस बार एक्स हमारा पहले मीटर पर सेकंड में आएगा। Now two into fifteen thirty x, तो हो गया एक जीरो एक जीरो गया, एक्स कितना मिला फिफ्टी अपॉन थ्री। और जैसे मैंने कहा ये है स्पीड ऑफ दोनों ट्रेन, ऑप्शन में मत ढूंढना क्योंकि ये मीटर पर सेकंड में। तो अब क्या कर लो फिफ्टी बाय थ्री, किसी भी मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में करने के लिए एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करना होता है। ये पिछले लेक्चर में भी कहा था, पिछला लेक्चर फिर से बोल रहा हूँ, देखो वापिस, पूरा बेसिक कंसेप्ट पे था और आज भी कहा है। तो ये फिफ्टी बाय थ्री था, इसको एटीन बाय फाइव से जैसे मल्टीप्लाई किया ये मीटर पर सेकंड हो गया किलोमीटर पर आवर हो गया। देखो five ten jar three six jar ten into six sixty kilometre per hour. Answer क्या बना सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। चमका एकदम धांसू। Come on guys, a hundred metre long train takes nine second to cross man. तो इस बार मैन है यानी कि विदाउट लेंथ है, ठीक है, विदाउट लेंथ है। तो गाइज लेंथ ऑफ ट्रेन, ये जो हंड्रेड मीटर है ये लेंथ ऑफ ट्रेन है, कि मैन को तो कोई लेंथ है ही नहीं। टेक्स नाइन सेकंड। पूरा डेटा आपके सामने, फिर देखो तीन बातें जो मैंने बोली है सोचने, उसके हिसाब से कौन सा फॉर्मूला यूज होगा। मैन यानी विदाउट लेंथ, लेकिन मैन की स्पीड दी है यानी speed of object, man object है तो उसकी स्पीड को हम Speed of object 5 kilometre per hour in the opposite direction. अच्छा अपोजिट डायरेक्शन है, ऐड होगा, तो ट्रेन से अपोजिट डायरेक्शन में है, find the speed of the train, S T निकालना है। तो गाइज ये केस हुआ थर्ड वाला, train crossing moving object going in opposite direction या कमिंग फ्रॉम अपोजिट डायरेक्शन, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन का है, तो train crossing moving object from opposite direction without length है, तो विदाउट लेंथ है तो डिस्टेंस क्या आएगा, सिर्फ एल टी, यहाँ तो टाइम रहेगा, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में स्पीड क्या आ जाएगी, एस टी प्लस एस ओ, ये बन गया फॉर्मूला। निकालना क्या है, स्पीड ऑफ ट्रेन यानी एस टी निकालना है, एस ओ दिया है, लेकिन अगेन क्या फंडा है यहाँ पे, क्या सबसे बड़ा पंगा है यहाँ पे, ये मीटर में है, ये सेकंड में है, ये किलोमीटर पर आवर में, इन तीनों का कोई तालमेल नहीं है। तो सबसे पहले तो अब इस बार तो ये हमें पता ही नहीं है, है ना, और ये भी हमें किसमें चाहिए, किलोमीटर पर आवर में। बट हम पहले क्या करते हैं, यहाँ दो दो चीज़ें मीटर और सेकंड में है, तो सिर्फ इसको पहले कन्वर्ट कर लो ना। तो मुझे बताओ, अगर एसओ को मुझे पहले तो मीटर पर सेकंड में करना है तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर लूँ, तो ये कितना हो गया, twenty five by eighteen metre per second, बराबर twenty five by eighteen metre per second. तो guys S T as it is, ये ट्वेंटी फाइव बाई एटीन लिखना गलती से भी जिसने फाइव ले लिया वो गया। जो भी इस वीडियो को पॉज करके इसको ट्राई कर रहा होगा और आंसर मैच नहीं कर रहा है तो उसने यहीं पे गलती की है कि आप एस टी, ये अगर टाइम सेकंड में ये मीटर में है तो जो एस ओ भी आपको पता है ना उसको मीटर पर सेकंड में लो, इतना मैटर करता है यूनिट का खेल। भले इससे आपका एस टी अब पूरा क्वेश्चन किसमें बन गया, मीटर सेकंड मीटर सेकंड, तो ये एस टी भी आपका पहले मीटर पर सेकंड में आएगा, लेकिन सेम प्रीवियस क्वेश्चन की तरह फाइनली आपका जो भी मीटर पर सेकंड में आया अगर उसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। पंगा किस बात का है? तो एस टी नहीं पता, एसओ हमने मीटर पर सेकंड में किया, जब भी किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में करना है इंटू फाइव बाई एटीन, और उल्टा करना है तो इंटू एटीन बाई फाइव। ठीक है, चलो टाइम कितना है, टाइम दे रखा है नाइन सेकंड, एल टी कितना है hundred. Again guys S T plus simple calculation, ये जो नाइन है इधर जाके डिवाइड कर लेगा, ये नाइन पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड कर लेगा, हो गया। तो एस टी कितना गाइस, hundred by nine minus twenty five by eighteen, S T निकालना है उसको अकेला करो तो ट्वेंटी फाइव बाई एटीन इधर प्लस है उधर माइनस हो जाएगा। तो गाइज यहाँ डिनोमिनेटर नाइन है, यहाँ एटीन है, तो कॉमन डिनोमिनेटर करने के लिए इस पूरे फ्रैक्शन को, पहले वाले फ्रैक्शन को टू टू से मल्टीप्लाई कर लो, तो ये कितना हो गया two hundred by eighteen minus twenty five by eighteen, तो two hundred minus twenty five, two hundred minus twenty five common denominator eighteen. समझा ना टू हंड्रेड कैसे आया, इंटू टू इंटू टू, ये पूरे फ्रैक्शन को, जो कि अलाउड है, है ना, रेशो को हम ऊपर नीचे से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो गया गाइस आपका 175 बाय 18। लेकिन अगेन ऑप्शन में जल्दबाजी मत करो ढूँढने की, क्योंकि ये मीटर पर सेकंड है। तो इसको किलोमीटर पर आवर कैसे करें, तो 200 बाय 18 इंटू 18 बाय 5।
इंटू एटीन बाय फाइव। जब मीटर पर सेकंड में करना था किलोमीटर पर आवर को इंटू फाइव बाय एटीन, वापिस अब मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में करना है तो इंटू एटीन बाय फाइव, तो ये बना आपका एस टी। खत्म। एटीन एटीन कटा, दो सौ अपॉन, अच्छा सॉरी वन सेवेंटी फाइव है, वन सेवेंटी फाइव है ना ये, two hundred minus twenty five one seventy five आया, तो वन सेवेंटी फाइव को फाइव से डिवाइड कर लो guys, thirty five is the answer. Eighteen eighteen तो कट गया और यहाँ बचा थर्टी फाइव। मुझे बताओ इतने क्वेश्चन देख लिए यार, फॉर्मूला के अलावा कुछ भी यूज कर रहे हो? फॉर्मूला और यूनिट का खेल और कुछ नहीं है। बस स्टूडेंट डरते हैं फिर भी इस टॉपिक से सबसे ज्यादा जो सबसे आसान है, डरने का रीजन आपको समझ ही गया होगा, रट्टा, रटना फॉर्मूला को। जब पता ही नहीं कौन सा फॉर्मूला कब अप्लाई होगा तो रट के क्या फायदा। लेकिन जो कंसेप्ट से जाएगा देखेगा कि विथ लेंथ है या विदाउट, उसके हिसाब से डिस्टेंस डिसाइड करेगा, L T for without, L T plus L O for with. फिर चेक करेगा कि स्टेशनरी है कि मूविंग, तो स्टेशनरी के लिए स्पीड सिर्फ एस टी, मूविंग के लिए फिर चेक करेगा सेम है कि अपोजिट, तो फिर उसका फॉर्मूला एकदम सक्सेसफुल वो सही ही यूज करेगा गाइस। और फिर थोड़ा बहुत यूनिट का खेल। तो पहले तो आप क्या कर लो, सब क्वेश्चन को मीटर पर सेकंड में कर लिया करो मोटा मोटी, नॉट नेसेसरी कि हर जगह, अगर हर मान लो डिस्टेंस किलोमीटर में दिया है, स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी है, तो उस केस में सिर्फ टाइम को कन्वर्ट करो। अब यहाँ जनरली क्या होता है, लेंथ ऑफ ट्रेन जनरली है, not in every question, but ज़्यादातर मीटर में दी होती है लेंथ ऑफ ट्रेन, और ट्रेन को किसी ऑब्जेक्ट को क्रॉस करना है तो हार्डली कुछ सेकंड लगते हैं, तो मीटर सेकंड का थोड़ा सा ये डेटा ज़्यादा होता है, इसलिए पहले स्पीड को मीटर पर सेकंड में कर लिया, बाद में अगर ज़रूरत पड़ी रही है तो किलोमीटर पर आवर में करने के लिए क्या ही बड़ी बात है, है ना। तो ख़त्म गाइस। चलो सो गाइज अब मैं ये क्वेश्चन आपके लिए क्या देता हूँ, होमवर्क देता हूँ, इसका आंसर मेरे को बताना है आपने कमेंट सेक्शन में। तो ये क्या है, लेंथ ऑफ ट्रेन दे दिया है, टाइम दे दिया है to pass over another train जिसकी भी लेंथ दे दी है, यानी ये एल टी, ये टाइम, ये एल ओ, ठीक है, coming from opposite direction, opposite direction तक दे दिया है। तो आपको फर्स्ट ट्रेन की स्पीड दे दी है लेकिन किलोमीटर पर आवर में दे दिया है, तो अलर्ट हो जाओ क्योंकि ये सब सेकंड मीटर मीटर में है। तो पहले इसको मीटर पर सेकंड में कर लेना, उससे स्पीड ऑफ ट्रेन यानी सेकंड ट्रेन मीटर पर सेकंड में आएगा। फाइनली उसको फिर से किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना क्योंकि ऑप्शन उस फॉर्म में है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है गाइस, कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, कैसे करना है, आप ही डिसाइड करो और मुझे बताओ, लेकिन बताना है। सिर्फ देख लो ये इस बार कौन सा केस है, आपको बता दे रहा हूँ, train crossing moving object with length from opposite direction, यानी विथ लेंथ भी है और अपोजिट डायरेक्शन की मूविंग है। Come on guys, train crosses a platform hundred metre long, ठीक है। तो पहले देखो अब ये क्वेश्चन में कुछ नई चीजें सीखोगे क्योंकि यहाँ दो दो ऑब्जेक्ट है, लेकिन डोंट वरी, दोनों ऑब्जेक्ट सेपरेट सेपरेट दिए हैं। पहले क्वेश्चन ने बोला है train crosses platform of hundred metre long, यानी ये लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म दिया है हंड्रेड मीटर। ऑफकोर्स प्लेटफॉर्म को अच्छा खासा लेंथ होता है तो विथ लेंथ है। इन सिक्सटी सेकंड, ये साठ सेकंड में।
At a speed of 45 kilometre per hour. Of course यहाँ पे स्पीड जो है वो ट्रेन की होगी, क्योंकि प्लेटफॉर्म तो क्या है, स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है। तो ये 45 किलोमीटर पर आवर, बट आप समझ गए होंगे ये मीटर ये सेकंड, तो इसको भी इंटू फाइव बाई एटीन कर लिया जाए और मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लिया जाए, ठीक है। चलो सो गाइज एलओ दिया है, टी दिया है, एस टी दिया है, क्या मिसिंग है? एल टी मिसिंग है ना यार। लेंथ ऑफ ट्रेन कहाँ पता है? तो ट्रेन अगर किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है तो प्लेटफॉर्म को तो लेंथ होती है, ट्रेन को भी तो होती है ना, L T plus L O. तो ये कौन सा केस हुआ? प्लेटफॉर्म है विथ लेंथ है, बिल्कुल सही। स्टेशनरी है तो ट्रेन क्रॉसिंग स्टेशनरी, पहले दो केसेस स्टेशनरी के देखे थे ना हमने, उसमें से with length, train crossing stationary object with length. तो सबसे पहले तो अगर स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है तो स्पीड सिर्फ एस टी आएगी, इस बार रिलेटिव का कोई सवाल ही नहीं, इनटू टाइम, लेकिन विथ लेंथ है तो एल टी प्लस एल ओ। अब मुझे बताओ इस फॉर्मूला से आपको क्या मिल जाएगा, लेंथ ऑफ ट्रेन, क्योंकि स्पीड आपको पता है ये वाली 45 into five by eighteen, time पता है 60 सेकंड, एल टी आपको निकालना है, एल ओ मालूम है 100, तो इसको सॉल्व कर लो यार, eighteen nine to ज़ार नाइन फाइव ज़ार टू थर्टी, तो five into five twenty five into three seventy five और एक जीरो सेवन फिफ्टी, तो यार ये 100 इधर माइनस हो गया 650, तो लेंथ ऑफ ट्रेन मिल गया आपको। और आगे क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, the time taken by the train, उसी ट्रेन जिसकी स्पीड ये है, जिसकी लेंथ ये है, ये लेंथ इसलिए निकालना जरूरी था क्योंकि बिना लेंथ के हम अगला केस सॉल्व ही नहीं कर पाते। तो फर्स्ट प्लेटफॉर्म की केस से हमने क्या निकाल लिया, length of train. But main question क्या बोला है, time taken by the train to cross electric pole. Guys electric pole फिर से क्या है, विदाउट लेंथ है और बचपन से स्टेशनरी है, तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला यूज होगा, train crossing stationary object without length, यानी सबसे पहला वाला, ठीक है। तो सबसे पहला वाला फॉर्मूला ले लो गाइस, एस टी स्टेशनरी इसलिए और विदाउट लेंथ इसलिए एल टी, और एल टी इसलिए हमें निकालना जरूरी था गाइस। आपने सोचा होगा सर जब टाइम ही निकालना है तो एल टी क्यों निकाला, इसीलिए। अगर एल टी नहीं निकालते तो यार टाइम भी निकालना अननोन होता और टाइम एल टी भी अननोन होता, तो फिर कैसे निकल जाता। इसलिए उसने प्लेटफॉर्म का केस दिया है, उसमें सिर्फ एल टी मिसिंग था। ये तो सिर्फ डेटा है, इसको लिखने की जरूरत नहीं, मेन कैलकुलेशन बस ये तीन स्टेप है। उसके बाद सीधा यहाँ पे स्पीड क्या है, अगेन कौन सी लो, मीटर पर सेकंड वाली, क्योंकि टाइम किस में निकालना है, सेकंड्स में, कुछ मिनट में दिया है बट पहले हम सेकंड में निकाल लें। और एल टी भी हमारा किस में आया है, मीटर में, क्योंकि ये पूरा डेटा मीटर सेकंड में था। तो कम ऑन गाइज, एटीन टू ज़ार एटीन फाइव ज़ार बराबर हो गया। नाउ ये कितना हुआ, ट्वेंटी फाइव बाई टू, यहाँ लिख लेता हूँ, five into five twenty five upon two, Twenty five upon two T is six fifty, T आपको निकालना है तो six fifty into two upon twenty five, है ना। टू इधर मल्टीप्लाई हो गया, ट्वेंटी फाइव डिवाइड हो गया ना, ट्वेंटी फाइव टू ज़ार फिफ्टी, बचा पंद्रह, पंद्रह पे जीरो कैरी किया, twenty five six ज़ार वन फिफ्टी, ठीक है। तो यस, टेबल याद होना जरूरी है। रोटी कपड़ा मकान, twenty six into two fifty two second, option C. Calculation के लिए भाई टेबल्स दिमाग में फिट कर लो वन टू थर्टी तक का। पॉइंट्स के लिए वही रोटी है, कपड़ा है, मकान है, बेसिक नीड है, ठीक है। चलो गाइस अगेन अब ये क्वेश्चन आप होमवर्क में कर लोगे। और 300 मीटर लॉन्ग ट्रेन, यानी ये हुआ L T, crosses electric pole. अब इस बार देखो पहले प्लेटफॉर्म दिया था, उससे जो अननोन था कुछ वो हमने निकाला, फिर मेन पोल वाली कंडीशन सॉल्व की। इस बार पहले उसने पोल दे दिया है, उससे कुछ तो अननोन होगा, निकाल लो, और फिर उसने मेन ब्रिज वाली कंडीशन दी है। तो देखो 300 मीटर लॉन्ग ट्रेन, यानी इस बार एल टी दे दिया है, crosses electric pole, electric pole क्या है, स्टेशनरी है, विदाउट लेंथ है, यानी पहला फॉर्मूला 15 सेकंड, मीटर सेकंड में सब। तो यार इससे हमें क्या मिल जाएगा, स्पीड ऑफ ट्रेन, क्योंकि एस टी फॉर्मूला क्या होता है, एस टी। ये देखो फॉर्मूला भी एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ मैं। स्टेशनरी विदाउट लेंथ, तो इससे देख लो यार एस टी क्या मिला हमें, एल टी अपॉन टी, मतलब 300 अपॉन 15 20, ऑफकोर्स किसमें, मीटर पर सेकंड में, ये मीटर पर सेकंड में, क्योंकि हर चीज मीटर सेकंड में। Now in how many second will it cross 0.6 kilometre long bridge. तो यार हर चीज अब मीटर सेकंड में, तो ये 0.6 किलोमीटर ये क्या है, ब्रिज की लेंथ है जिसको हम एलओ बोलते हैं। अब पोल का केस हो गया, पोल से हमने क्या निकाल लिया, स्पीड ऑफ ट्रेन। अगला केस किसका हुआ है, ब्रिज का। ब्रिज क्या होता है, विथ लेंथ, तो उसका लेंथ 0.6 किलोमीटर दे दिया है, लेकिन बच्चा बच्चा जानता है कि किलोमीटर से मीटर कैसे करे, इंटू थाउजेंड, तो 0.6 इंटू थाउजेंड छः सौ मीटर। तो ये केस कौन सा हो गया, फॉर्मूला नंबर टू। यार <laughs> होमवर्क बोल के मैंने सॉल्व कर लिया, फ्लो फ्लो में हो जाता है। तो यस 20 इंटू टाइम, टाइम कितना दिया है, टाइम आपको निकालना है, ठीक है, टाइम निकालना है। लेंथ ऑफ ट्रेन दे दिया है 300 पहले से, और लेंथ ऑफ ऑब्जेक्ट आपने भी अभी मीटर में कन्वर्ट किया 600, तो हो गया। पहले कंडीशन से आपने स्पीड निकाली, अब ये स्पीड यहाँ यूज करो, टाइम निकल जाएगा। तो ये कितना हुआ 920, इधर जाके डिवाइड किया, ये मीटर पर सेकंड में, ये मीटर में, इसलिए टाइम आपको मिल गया सेकंड में 45 सेकंड। क्या बोलती पब्लिक, क्लियर है एकदम। तो गाइस चलो अब ये क्वेश्चन करेंगे और फिर शुरुआत करेंगे Boats & Stream की। दोस्तों इस क्वेश्चन के बाद Boats और स्ट्रीम देखेंगे, लेकिन यस पहले इस क्वेश्चन को देखो। अब यहाँ पे दो दो चीजें अननोन है, लेकिन दोनों मीटर मीटर यानी लेंथ पूछा है। चलो आते हैं इस बार भी देखो, a train running at 25 kilometre per hour.
25 kilometre per hour, kilometre per hour में दिया है। Takes 18 second to pass platform. Object क्या दिया है पहला प्लेटफॉर्म, और उसको पास करने के लिए 18 सेकंड टाइम दिया है। बट गाइस जैसे उसने प्लेटफॉर्म बोला हमारे दिमाग में आना चाहिए कि यार ये तो विथ लेंथ है, उसकी लेंथ हमें दी है नहीं, यानी length of platform is unknown. पहले तो उसको पास करने के लिए 18 सेकंड लग रहे हैं, परफेक्ट, लेकिन उसकी लेंथ हमें पता नहीं है। स्पीड ऑफ ट्रेन हमें दे रखी है 25, लेकिन किलोमीटर पर आवर में। चलो आगे बढ़ते हैं। Next it takes 12 second to pass, second दिया है, टू पास अ मैन। अगला ऑब्जेक्ट क्या है, मैन है, लेकिन वॉकिंग है भाई, मतलब मूविंग है, यानी प्लेटफॉर्म तो यार रिलेटिव स्पीड नहीं आएगी, बट यहाँ पे रिलेटिव स्पीड आएगी 5 किलोमीटर पर आवर, यानी मैन का 5 किलोमीटर पर आवर क्या दे दिया आपको, स्पीड दे दिया है, ठीक है, इन अपोजिट डायरेक्शन, रिलेटिव है अपोजिट है तो ऐड करना होगा। Find the length of train and that of the platform. तो यस गाइस, अननोन क्या क्या है, एक तो लेंथ ऑफ ट्रेन और दूसरा लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म, और इसलिए क्वेश्चन ने दो चीज पूछी है, बट कोई गल नहीं होए, दो चीज पूछी है तो दो कंडीशन भी दी है, दोनों को यूज करेंगे, दो अननोन निकाल लेंगे, है ना। चलो तो यस गाइस देख लो, सबसे पहले तो ये कौन सा सेकंड वाला formula, train crossing S T, क्योंकि स्टेशनरी है प्लेटफॉर्म बट विथ लेंथ है, एल टी प्लस एल ओ। तो यस एस टी यार सबसे पहले तो ये S T kilometre per hour में है, टाइम सेकंड में है, और लेंथ भी सारी मीटर में चाहिए, तो ये 25 को तुरंत इंटू फाइव बाई एटीन कर लो, मतलब ये किसमें हो जाएगा, मीटर पर सेकंड में, है ना। टाइम कितना दिया है 18, एल टी अननोन है, एल ओ अननोन है, तो ये दोनों अननोन है। सो गाइस 18 18 कटा, ये कितना हुआ 25 फाइव हज़ार वन ट्वेंटी फाइव, तो एल टी प्लस एल ओ तो मिल गया आपको 125। तो यार पहले तो ऑप्शन से भी आप जा सकते हो, पहले तो आप बिना दूसरा देखो स्मार्ट वर्क भी करना है एग्जाम में, ऐसा नहीं कि बस घोड़े की तरह, घोड़े होता है ना यहाँ पे घोड़े के आगे जो इधर उधर देखता नहीं, बस जो पढ़ा है बस वैसे ही चलता है। यार यहाँ पे आपका 360 डिग्री अप्रोच, अन्ना चारों ओर चौकन्ना, ये एटीट्यूड बहुत काम आएगा। कंसेप्ट, ये सब चीजें तो आपकी नैया पार करेगी, लेकिन आपका स्मार्ट अप्रोच टाइम बहुत आपका बचाएगा। गाइज मुझे एक चीज दिख गई है कि एल टी अननोन है, एल ओ अननोन है और दोनों की इंडिविजुअल वैल्यू नहीं पता, बट दोनों का टोटल 125 आना चाहिए, और पूरे ऑप्शन में इस बात को सेटिस्फाई करने का दम सिर्फ ऑप्शन ए में है। I repeat, पूरे ऑप्शन में इस बात को सेटिस्फाई कौन कर रहा है, सिर्फ ऑप्शन ए। 100 प्लस 25 फिनिश, ठीक है। अब ऑफकोर्स मैं आपको समझा रहा हूँ तो हर चीज़ समझाऊंगा, ये भी बताऊंगा, लेकिन मैं आपको साथ में स्मार्ट चीज़ें भी जो बता रहा हूँ ना बीच बीच में, उसमें फोकस करो कि आपका क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म था। ये फालतू का हार्ड वर्क, ये this exam is all about smart work, ना कि हार्ड वर्क, ठीक है। हार्ड वर्क मेहनत में करो, लेकिन एग्जाम जब आएगा, वो टाइम जब आएगा जब आप एग्जाम दे रहे हो, तो आपने स्मार्ट माइंड ज़्यादा यूज़ करना है टाइम बचाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझ ही गया, एल टी एल ओ नहीं पता है तो सर ये दूसरी कंडीशन यूज़ करेंगे, उससे निकालेंगे, बहुत बढ़िया गाइज, लेकिन क्यों थक रहे हो, जब आपको दिख रहा है कि एल टी एल ओ इंडिविजुअली नहीं पता बट दोनों का टोटल 125 सिर्फ यहाँ पे है, तो ए पे टिक करो, आगे बढ़ो, है ना। तो सिंपल सी बात। तो यार अब देखो एसओ, ये तो हो गया हमारा L T plus S O L O. अब आपको समझ गया आंसर ऑप्शन ए है, फिर भी दूसरी कंडीशन हम यूज करेंगे और आपको मैं एक बता रहा हूँ कि ट्रेडिशनल वे से भी कैसे होता, क्योंकि एग्जाम में टीटा टाइप क्वेश्चन भी होते हैं, तो मान लो अगर ये टीटा होता तो, तो फिर तो डेफिनेटली आपको ये सब करना होता, तो समझ लो टीटा मतलब मानते हो ना, समझते हो ना, जिसको नहीं पता टीटा मतलब ऐसे क्वेश्चन होते हैं गाइस जहाँ ऑप्शंस नहीं दिए होते हैं, आपको एक बॉक्स दिया होता है, वहाँ आंसर टाइप करना होता है, ठीक है। तो बेस्ट पार्ट उसको निगेटिव मार्किंग नहीं होती बट ऑप्शन भी नहीं होते। तो यस, ये क्या बना, वॉकिंग है विथ अपोजिट डायरेक्शन, मतलब ट्रेन क्रॉसिंग, मैन है यानी विदाउट लेंथ है, ठीक है, मूविंग ऑब्जेक्ट है लेकिन इन अपोजिट, तो जैसे मूविंग है अपोजिट के लिए ये बनी स्पीड, टाइम क्या हुआ टी, और आएगा सिर्फ एल टी क्योंकि विथ लेंथ विदाउट लेंथ है मैन यानी। तो गाइज एस टी मालूम है 25, एस ओ मालूम है 5, तो ये क्या हुआ 30, लेकिन अगेन किलोमीटर पर आवर है तो इंटू फाइव बाई एटीन करो। टाइम हमें दे रखा है कि मैन को क्रॉस करने के लिए it takes 12 second to pass a man, तो यहाँ का टाइम दे रखा है 12 सेकंड, तो यार इससे एल टी मिल जाएगा, यहाँ तो एल ओ का कोई रोल ही नहीं है, विदाउट लेंथ है। तो speed of train, speed of object पता था, अपोजिट डायरेक्शन ऐड किया into five by eighteen metre per second में, टाइम सेकंड में दिया है तो देख लो six three jar six five jar and three four jar, तो five into five twenty five four jar hundred. देखो एल टी आपको 100 मिला है गाइज, तो एल टी की वैल्यू यहाँ 100 रख दो, 100 उधर माइनस हो जाएगा, एल ओ मिलेगा 25, फिनिश, चमका। तो this is all about problems on train guys, ये है foundation level problems on train का। अब इसमें क्या ट्विस्ट टर्न और ये सब आएंगे भाई, अभी तो जर्नी दूर है ना, फाउंडेशन पायनियर मचाएंगे यार, क्यों टेंशन ले रहे हो। लेकिन अब हम स्टार्ट करेंगे फाउंडेशन फॉर प्यार की कश्ती में, यस, Boats & Stream. तो बने रहो गाइस, चलो देखते हैं Boats & Stream. तो बढ़ते हैं गाइस और शुरुआत करते हैं सबसे शानदार Boats & Stream. और आज के सेशन का ये लास्ट कंसेप्ट ट्रेन आपने देख लिया एकदम धांसू तरीके से, तो अब हम देखेंगे Boats & Stream, इसके क्या कंसेप्ट है और फिर उसके मज़ेदार क्वेश्चन गाइस। अब पता है जैसे आपने ट्रेन में देखा था speed into time is equal to distance, यार टाइम में तो वैसे आपको कोई हेडेक नहीं था, लेकिन स्पीड में आपको बहुत सी चीज़ें देखनी पड़ रही थी, है ना। स्टेशनरी के लिए अलग, अगेन मूविंग के लिए अलग, उसमें भी अपोजिट सेम डायरेक्शन। डिस्टेंस के लिए भी का, काफ़ी अच्छा खासा हेडेक था कि भाई विथ लेंथ है या विदाउट लेंथ, उसके हिसाब से डिस्टेंस बदलेगा। लेकिन गाइज अगर आप बात करो Boats & Stream की, तो speed into time is equal to distance में टाइम का तो यहाँ पर भी कोई हेडेक नहीं, रदर डिस्टेंस भी यहाँ पे डी ही है, यहाँ पे कोई एल वेल का पंगा नहीं है, विथ लेंथ विदाउट लेंथ का पंगा नहीं है। हाँ, लेकिन स्पीड यहाँ पे गाइस बहुत ही आपको अलर्ट होके देखना होगा, क्वेश्चन में पढ़ना होगा कि यहाँ पे स्पीड उसने बोट की कौन से सिचुएशन में बोली। यहाँ पे दो सिचुएशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, एक अपस्ट्रीम और दूसरा डाउनस्ट्रीम। तो गाइज ये अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम किस बला का नाम है देखते हैं। तो speed of boat, speed of boat during upstream. अब ये क्या होता है सर, देखते हैं। तो गाइज अब यार अब तक ट्रेन जो है वो पटरी पे चल रही थी, रेलवे ट्रैक पे चल रही थी, तो रेलवे ट्रैक अपने आप में क्या होता है, स्टेशनरी। कार जो है, व्हीकल जो है, बाइक जो है, साइकिल जो है, वो कहाँ पे चल रही थी, रोड पे। रोड अपने आप में क्या होता है, स्टेशनरी। तो इसलिए अब तक वो पंगा कभी नहीं आया गाइज, अभी तक वो पंगा नहीं आया क्योंकि जितने भी व्हीकल, ट्रेन, साइकिल हमने देखे वो जिस ट्रैक पे चल रहे थे वो सारे स्टेशनरी थे। लेकिन अब बात अगर बोट की हो रही तो बोट किस पे चलती है, पानी पे। और पानी क्या स्टेशनरी होता है? नहीं, पानी बहते रहता है। पानी को अपना खुद का एक फ्लो है, पानी को अपनी खुद की एक स्पीड है। तो यस गाइज, अगर आप देख रहे हो कि आपकी बोट इस डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है, लेकिन उस दिन पानी का बहाव कुछ इस डायरेक्शन में, पानी इस डायरेक्शन में बह रहा है, जिसको मैं एस डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करता हूँ। अब एस बी क्या है, एस डब्ल्यू क्या है, मैं बताऊंगा गाइस, डोंट वरी। तो ये स्पीड ऑफ बोट है, ये स्पीड ऑफ वाटर है, लेकिन गाइस आप देख रहे हो कि पानी क्या कर रहा है। सिंपल सी बात है, मैं जिस मोड़ पे चल रहा हूँ, मैं चल रहा हूँ पानी पे, मेरी बोट चल रही है पानी पे, और मेरी बोट का डायरेक्शन कुछ इस तरह से और पानी इस तरह से आ रहा है, मतलब वो मेरी बोट को रोकने की कोशिश कर रहा है ना, रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहा है मेरी राह में, है ना। तो यस गाइज, ऐसी सिचुएशन को बोला जाता है अपस्ट्रीम। ऐसी सिचुएशन को बोला जाता है अपस्ट्रीम, जहां boat is going against the flow of water, boat it boat is moving against the flow of water. तो यस, आप देख रहे हो सिचुएशन। तो पता है गाइस, अगर मेरे बोट पर 70 किलोमीटर पर आवर का स्पीडोमीटर दिख रहा है, मान लो मेरी ऑटोमेटिक बोट है और उसकी स्पीड मैंने एकदम ऑटोमेटिक सेट कर ली है 70 किलोमीटर पर आवर, स्पीडोमीटर पे 70 ही दिख रहा है, बोट की इंजन जो है वो 70 से ही कोशिश कर रही है, लेकिन उस दिन पानी बह रहा है at the speed of 40 kilometre per hour, तेज बहाव है, बहुत तेज बहाव है, आंधी है, और वो अपोजिट डायरेक्शन में, हमारे बोट के अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है, यानी अगेंस्ट द फ्लो। हमारी बोट कहाँ जा रही है, अगेंस्ट द फ्लो। तो यार वो हमें रोकने की कोशिश कर रहा है। तो भले ही हमारे बोट पे 70 किलोमीटर पर आवर का आपको नंबर दिखाई दे रहा है गाइस, लेकिन अगर आप एक घंटे बाद देखोगे तो 70 डिस्टेंस क्लियर कवर नहीं होगा। एक घंटे के बाद देखोगे तो कितना डिस्टेंस कवर हुआ रहेगा, ओनली 30, ओनली 30। क्यों? क्योंकि 70 के स्पीड से तो हम आगे गए, लेकिन 40 के स्पीड से पानी ने हमें पीछे ढकेला। तो बोट की स्पीड ड्यूरिंग अपस्ट्रीम क्या होती है guys, S B minus S W. समझ गए होंगे आप क्यों, क्योंकि पानी रोकने, यहाँ कोई रिलेटिव स्पीड नहीं है। अब बोलोगे सर लेकिन आपने तो कहा था एक ऐसा जा रहा है, एक ऐसा जा रहा है, अपोजिट डायरेक्शन ऐड होगा। यस, ये कंफ्यूजन आप में से कई लोगों के दिमाग में आ सकता है। गाइस यहाँ रिलेटिव स्पीड नहीं है, यहाँ कोई हम क्रॉसिंग वाले क्वेश्चन नहीं कर रहे, यहाँ तो इनफैक्ट जिस पर हम चल रहे हैं वही मूव हो रहा है।
जैसे मैंने इसलिए स्टार्ट में कहा आपको ये कंफ्यूजन ना आए, हम अब तक ट्रेन के क्वेश्चन देख रहे थे, लेकिन ट्रेन कहाँ पर थी? रेलवे ट्रैक पे चल रही है, तो रेलवे ट्रैक मूव होता है नहीं, वो फिक्स है, स्टेशनरी है। हाँ, उसको हम एक दूसरे ऑब्जेक्ट के रेफरेंस में देख रहे थे, तो इसलिए वो क्रॉसिंग वाले क्वेश्चन थे जहाँ पे मूविंग में हम रिलेटिव यूज कर रहे थे, अपोजिट के लिए एडिशन, सेम के लिए माइनस। लेकिन गाइज यहाँ कोई रिलेटिव नहीं है, कोई क्रॉसिंग वाले क्वेश्चन नहीं है, बोट वाटर को क्रॉस नहीं कर रही है, बोट वाटर पे चल रही है, इसलिए इसको रिलेटिव से कंफ्यूज मत करना कि सर अपोजिट डायरेक्शन में तो ऐड होगा ना, आपने माइनस क्यों किया। ये रिलेटिव नहीं है, सो बात की एक बात। एक मूविंग ऑब्जेक्ट दूसरे मूविंग ऑब्जेक्ट, इनके क्रॉस होने की बात चल रही है, तब ओनली रिलेटिव स्पीड पिक्चर में लाओ। यहाँ पे तो जिस पर हम चल रहे हैं वही मूविंग है, और वो भी कैसा मूव हो रहा है, हमें रोकने की कोशिश कर रहा है, हम इधर जा रहे हैं वो इधर से हमें रोक रहा है। तो सिंपल है, हमारी स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, और वो कैसे रिप्रेजेंट होगी, S B minus S W. ये हुआ अपस्ट्रीम का। और दूसरा फंडा आता है guys, speed of boat during downstream. Concept समझ लो, बाकी खत्म। मैंने कहा ना बाकी यहाँ पे डिस्टेंस में कोई खिलवाड़ नहीं, टाइम में कोई खिलवाड़ नहीं है, बस स्पीड समझ लो। तो speed of boat during upstream और बोट की स्पीड ड्यूरिंग डाउनस्ट्रीम, और डाउनस्ट्रीम को अब बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल इससे अपोजिट होगा। अगर हमारी बोट इस डायरेक्शन में है, मान लो 70 किलोमीटर पर आवर, लेकिन उस दिन पानी का फ्लो भी उसी डायरेक्शन में था, वाटर का फ्लो भी उसी डायरेक्शन में था, तो गाइज भले ही हमारे स्पीडोमीटर पे 70 की स्पीड दिख रही है, लेकिन एक घंटे के बाद हमारा डिस्टेंस 70 नहीं बल्कि 70 प्लस 40, 110, 110 कवर हुआ होगा। क्यों? क्योंकि 70 तो हम अपनी बोट का इंजन हमें मेहनत कर ही रहा है 70 किलोमीटर पर आवर के लिए, लेकिन पानी भी 40 की स्पीड से हमें आगे क्या दे रहा है, धक्का दे रहा है, ढकेल रहा है। यहाँ रोक रहा था क्योंकि यहाँ हम अगेंस्ट द फ्लो थे, यहाँ वो हमें ढकेल रहा है क्योंकि यहाँ हम अलोंग द फ्लो है। यानी अप और डाउन को कभी कभार क्वेश्चन ये वर्ड भी यूज करता है। अपस्ट्रीम मतलब हमेशा क्या, against the flow, against the flow, ठीक है, अगेंस्ट द फ्लो। और डाउनस्ट्रीम मतलब हमेशा क्या, विद द फ्लो या along the flow, along the flow बोलो या विद द फ्लो बोलो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 70 पे हम चल रहे हैं, 40 का हमें धक्का मिल रहा है, तो एट द एंड हमारा डिस्टेंस कितना कवर हो जाएगा, 70 प्लस 40, 110। तो फिनिश गाइज, यहाँ बस दो बातें, क्वेश्चन अलर्ट होके पढ़ो। अगर उसने अपस्ट्रीम बोला है तो speed of boat, resultant speed of boat है। वैसे तो बोट की स्पीड हमें क्या दिख रही है, 70, लेकिन वो एक्चुअल उस सिचुएशन में सही नहीं होगी क्योंकि पानी का डायरेक्शन है वो भी अगेंस्ट। तो during the upstream resultant speed of boat during upstream क्या हो जाएगी, S B minus S W, and resultant speed of boat during downstream या अलोंग द फ्लो हो जाएगी S B plus S W. Finish. अब बस आपको समझना सर एस बी क्या है, एस डब्ल्यू क्या है, तो देख लो, सुन लो, लिख लो। एस बी को बोला जाता है क्वेश्चन में स्पीड ऑफ बोट, जो कि मैं भी बोली जा रहा हूँ। कभी कभार पता है क्वेश्चन इसको ऐसा भी बोलेगा, speed of boat in still water, ये वर्ड अक्सर यूज होता है।
Speed of boat in still water, still water रुका हुआ पानी, ठहरा हुआ पानी, पानी रुक गया है, ठहर गया है, तो जो बोट की स्पीड है वो उसकी खुद की स्पीड है, पानी को कोई भी डायरेक्शन नहीं है, कोई भी फ्लो नहीं है, पानी रुक गया है, स्टील वाटर मतलब रुक जाना, तो जो बोट की स्पीड है वही उसकी एक्चुअल स्पीड है जो स्पीडोमीटर पे दिख रही है। तो कई बारी क्वेश्चन एसबी को ऐसे भी रिप्रेजेंट करता है कि speed of boat in still water is 70, तो समझ जाना वो एसबी है, ठीक है, समझ जाना वो एसबी है। अगेन कभी कभार क्वेश्चन साइलेंट होता है, सिर्फ स्पीड ऑफ बोट बोलता है तो वो एसबी होता है, लेकिन अगर इन स्टील वाटर ऐसा वर्ड भी मेंशन है तो समझ जाना वो एसबी की ही इंफॉर्मेशन दे रहा है, क्योंकि पानी तो रुका हुआ है, या रुके हुए पानी में बोट की स्पीड इतनी होती है, यानी वो बोट की अपनी स्पीड है एसबी। और एस डब्ल्यू गाइज समझ गए होंगे आप, स्पीड ऑफ वाटर। हाँ, लेकिन इसको अच्छी से समझो क्योंकि इसके कई सारे नाम क्वेश्चन यूज करता है। कभी कभार इसको वाटर बोलता है, कभी कभार इसको रिवर बोलता है, speed of water, speed of river, speed of flow, speed of current, speed of stream, ठीक है। तो ऐसे कई सारे नाम से ये रिप्रेजेंट होता है, speed of water, river, flow, current, stream, ठीक है। तो ये इनमें से कोई भी नाम आ जाए समझ जाना वो S W and speed of boat in still water यानी एस बी, और वो दोनों मिल जाए तो अपस्ट्रीम है तो माइनस कर लो, डाउन स्ट्रीम है तो प्लस कर लो, दैट्स इट गाइस। और याद रखो ये बोट का क्वेश्चन है, यानी पानी पे चलने वाली बोट है, तो डेफिनेटली यहाँ पे पानी को एक डायरेक्शन होगा। अब आपको अलर्ट होके वही देखना है कि अलोंग है यानी डाउन स्ट्रीम या अगेंस्ट है यानी अपस्ट्रीम। और कभी कभार कोई जर्नी अगर ऐसी दी जाएगी कि एक इंसान जाकर वापिस आया, ए टू बी गया और वापिस आया बोट से, तो समझ जाना यहाँ अप और डाउन दोनों आएगा। तो किसी भी क्वेश्चन में अगर टू एंड फ्रो जर्नी दी है, उसने बोला नहीं है अप एंड डाउन कहीं पर भी, लेकिन टू एंड फ्रो बोला है, तो समझ जाना एक बार अप है तो एक बार डाउन पक्का है, या पहली बार डाउन है तो दूसरी बार अप ही रहेगा। जाते समय रोका होगा तो आते समय ढकेला होगा, या वाइस वर्सा, जाते समय ढकेला होगा तो आते समय रोका होगा। तो जब ऐसे क्वेश्चन जनरली क्वेश्चन अगर एक ही डायरेक्शन के हैं तो मेंशन करेगा कि वो अप है या डाउन है, लेकिन अगर ये ऐसे टाइप के क्वेश्चन होते हैं जाकर आया, तो वहाँ कभी कभार क्वेश्चन मेंशन नहीं करता, लेकिन फिर वो आप समझ जाना कि डेफिनेटली ये अप और डाउन दोनों होगा। एक बार अप ले लो, एक बार डाउन ले लो, अगर उसने कुछ नहीं बोला है तो। चलो गाइज अब वो कैसे होगा, क्या होगा, वो हम आगे देखेंगे, है ना। डेटा कैसे दिया जाएगा, उसको यूटिलाइज कैसे करना है। फिलहाल के लिए बस इतनी बात याद रखो, यहाँ पे जो दो नई वर्ड सीखे आपने, अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम, और उसका मतलब भी, अप में माइनस डाउन में प्लस। तो ये रिलेटिव स्पीड कतई नहीं है। कम ऑन गाइज, बाकी बेसिक कंसेप्ट यहाँ पर भी टाइम स्पीड डिस्टेंस के वही है जो अब तक आप सीखे हो। तो अब बोट गोज 15 किलोमीटर, डिस्टेंस दे दिया है 15 किलोमीटर अपस्ट्रीम। मैंने कहा ना अलर्ट होके पढ़ो, अपस्ट्रीम की कंडीशन है इन 80 मिनट। बट गाइस टाइम जो 80 मिनट दिया है हमारे काम का नहीं, हमें आवर्स में चाहिए, और किसी भी मिनट को आवर में करना है डिवाइड बाय 60, तो कितना हो गया 4 बाई 3 आवर्स, 2 2 से डिवाइड किया। Now the speed of stream is 5 kilometre per hour. Speed of stream मतलब ही क्या, एस डब्ल्यू।
Five kilometre per hour. Find the speed of boat in still water. Again speed of boat in still water मतलब क्या, एस बी निकालना है। खत्म गाइस। डिस्टेंस दे दिया किलोमीटर में, टाइम दे दिया आवर्स में, हमने कन्वर्ट कर लिया क्योंकि ये किलोमीटर में है, ये आवर में है। स्पीड भी किलोमीटर पर आवर में है वाटर की, पूछा है बोट का, और कंडीशन क्या है, अपस्ट्रीम। गाइस मुझे बताओ अप हो या डाउन हो, जनरलाइज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, speed is equal to distance upon time. लेकिन ये अपस्ट्रीम की स्पीड है, ये अपस्ट्रीम की स्पीड, और अभी आपने देखा था कि अपस्ट्रीम की स्पीड क्या होती है, S B minus S W. तो guys S B minus S W is distance कितना है फिफ्टीन, टाइम कितना है फोर बाई थ्री, आवर्स वाला लेना, ठीक है। सो गाइज एस बी हमें निकालना है, एस डब्ल्यू गलती से भी प्लस मत कर देना, अप है तो माइनस फाइव फिफ्टीन, और गाइज ये फोर बाई थ्री ऊपर जाके क्या हो जाएगा थ्री बाई फोर, मतलब ही फोर्टी फाइव अपॉन फोर, मतलब ही इलेवन पॉइंट टू फाइव। तो guys S B minus five ये अगर इलेवन पॉइंट टू फाइव है तो ये माइनस फाइव इधर जाके प्लस हो जाएगा, तो एस बी कितना मिलेगा सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव। खेल खत्म, खेल खत्म। अब कंसेप्ट पता है तो हलवा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं इसमें, ठीक है। तो डिस्टेंस पता था, टाइम पता था, वाटर की स्पीड पता थी, बोट की पूछी थी, वो भी अपस्ट्रीम के कंडीशन में। तो अपस्ट्रीम का स्पीड हो या डाउनस्ट्रीम का स्पीड हो, जनरलाइज फॉर्मूला तो ये रहेगा और फिनिश। फिर S B minus S W, upstream की स्पीड, एक्चुअल स्पीड, डिस्टेंस पता था, टाइम पता था, सॉल्व किया, आंसर आ गया। Come on next question guys, the speed of the boat in still water. तो इस बार एस बी दे दिया है, स्टिल वाटर वाली स्पीड बोट की। स्पीड ऑफ द स्ट्रीम, क्या बात है, वाटर दे दिया टू, स्ट्रीम मतलब वाटर, डिस्टेंस ऑफ एट किलोमीटर। यार ये डेटा लिखने की जरूरत नहीं है, ये तो पढ़कर आपके दिमाग में है, आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए लिख रहा हूँ मैं। गोइंग अपस्ट्रीम, फिर से अपस्ट्रीम बोला है, कवर्ड इन, तो इस बार टाइम पूछा है यार। एस बी पता है, एस डब्ल्यू पता है, डिस्टेंस पता है, और ये जो डिस्टेंस है कितने में कवर होगा अगर बोट की अपनी स्पीड बारह है और वाटर की स्पीड दो है तो, वो भी अपस्ट्रीम में। तो अगेन गाइज अपस्ट्रीम की speed S B minus S W is distance, जो कि कितना है एट अपॉन टाइम। फिर से वही formula, speed is equal to distance upon time, लेकिन स्पीड किसकी, अपस्ट्रीम की, डिस्टेंस है, टाइम निकालना है। तो S B minus S W कितना आ जाएगा, twelve minus two ten, eight upon T, T इधर आ गया, टेन इधर डिवाइड हो गया, जीरो पॉइंट एट आवर्स। कहीं पर भी जीरो पॉइंट एट दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है, नहीं दिखा, none of this is then. Zero point eight को अगर मुझे मिनट में करना ही है तो इंटू सिक्सटी कर लो, point eight into sixty, forty eight minute. चाहे तो तसल्ली कर लो, फोर्टी एट मिनट भी कहीं है नहीं है, तो none of this is the answer. चमका, come on guys. A lazy man, भाई लेजी मैन है, आपकी तरह तो बिल्कुल नहीं है। A lazy man can row upstream at sixteen kilometre per hour and downstream at twenty two. तो अप की स्पीड दे दी है सिक्सटीन, डाउन की स्पीड दे दी है ट्वेंटी टू, ठीक है। एस अप एस सफिक्स अप और एस सफिक्स डी एस, ये अपनी तरीके से मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। Now man's rate in still water, man's rate in still water मतलब ही क्या, एस बी। मैंने कहा ना स्टिल वाटर वर्ड जहां लगा हो समझ जाना जो भी रिफ्लेक्शन में दिया है आपको, रेफरेंस में दिया है वो एस बी है। अब मैन्स रेट, मैन तो दौड़ेगा नहीं पानी पे, डेफिनेटली मैन का रेट मतलब ही मैन किसी बोट में बैठा होगा तो उसका रेट, उसकी स्पीड इन स्टिल वाटर, या रेट मतलब ही क्या, स्पीड, वो भी रुके हुए पानी में, यानी बोट की अपनी स्पीड पूछी है। तो गाइस एस अप यानी स्पीड ड्यूरिंग अपस्ट्रीम, ये जो 16 दिया है ये एक्चुअल, ये रिजल्टेंट स्पीड दी आपको, सिर्फ बोट की नहीं, सिर्फ वाटर की नहीं, रिजल्टेंट स्पीड अप के समय यानी अगेंस्ट, और डाउन के समय वाली भी दी है यानी विद द फ्लो। और आपको इसका फॉर्मूला पता ही है, S B minus S W, ये S B plus S W. पूछा क्या है एस बी, तो यार इन दोनों को प्लस कर लो, इन दोनों इक्वेशन को अगर मैं प्लस कर लूँ गाइस तो समझना, अरे यार टू इक्वेशन टू अननोन वाला केस है यार, क्या ही तो टेंशन है। इन दोनों को अगर प्लस कर लूँ मैं तो minus S W plus S W कटा है ना, S B plus S B two S B, minus S W plus S W कटा, एंड सिक्सटीन ट्वेंटी टू कितना हुआ थर्टी एट, तो टू ने थर्टी एट को डिवाइड कर दिया, एस बी कितना आया नाइनटीन, फिनिश। इतना आसान, इतना आसान चमका। तो यस, बोट की speed during upstream, during downstream formula use किया, इक्वेशन यूज किया, खेल खत्म। Come on guys, the speed of boat in still water is 10 metre per second, ठीक है मीटर पर सेकंड में दिया है, वो भी स्टिल वाटर वाली यानी एस बी दिया है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम यानी एस डब्ल्यू दिया है। What is the ratio of time taken, अच्छा रेशो पूछा है किसका, time taken to cover a particular stretch of distance in each direction. Guys एक कोई तो डिस्टेंस है, मतलब यहां से यहां कर जाकर वापिस आना है, इन ईच डायरेक्शन बोला है, टू एंड फ्रो जर्नी याद है ना, अभी थोड़ी देर पहले कहा था। तो मान लो ये ए पॉइंट है, वहां से जाकर वापिस आना है, लेकिन किस में जा रहे हैं हम, पानी में चल रहे हैं, बोट से चल रहे हैं, यानी यहाँ अप और डाउन आएगा, ठीक है। तो उसने वही बोला है, what is the ratio of time taken, time कितना लगेगा एक जगह से दूसरे जगह वापस जाकर आने में, ठीक है, to cover the particular stretch of distance in each direction, जाने वाला एक डायरेक्शन, आने वाला एक direction, if boat is moving first up, देखो क्लियर बोल दिया, फर्स्ट क्या है, जाते समय अप एंड बैक डाउन, ये नहीं भी बोलता तो कॉमन सेंस है कि जाते समय अप था तो आते समय डाउन ही रहेगा। तो यार क्वेश्चन ने जाने को लगने वाला टाइम और आने को लगने वाले टाइम का क्या पूछा है, टाइम का रेशो पूछा है, रेशो ऑफ टाइम टेकन, कौन सा, जाने का टाइम एंड आने का टाइम, और क्लियर बोल दिया जाने का अप है और आने का बैक वाला क्या है, डाउन। तो यार याद करो लेक्चर नंबर 3 हमारे क्वांट 1 का, ठीक है, बट अगर ये रेशियो प्रोपोर्शन पार्टनरशिप वेरिएशन को भी हटा दो तो टाइम स्पीड डिस्टेंस का जो पहला लेक्चर था, जो अपने इस क्वांट वन प्लेलिस्ट का थर्ड लेक्चर है, लेकिन मैंने कहा था कि ये लेक्चर के पहले वो लेक्चर देखना जरूरी है गाइस। तो अगर वो आपने देखा होगा तो उसमें आपने एक रिलेशन सीखा था कि whenever distance is constant speed is inversely proportional to time. आज भी अभी थोड़ी देर पहले ट्रेन में हमने यूज किया। तो गाइस मुझे बताओ, मुझे बताओ, <clears throat> ट्रेन में तो वैसे यूज नहीं हुआ था वो, लेकिन यहाँ जरूर यूज हो रहा है। पीछे उस लेक्चर नंबर थ्री में, यानी जस्ट इसके पहले वाले लेक्चर में लास्ट वीक में आपने उसको यूज़ किया था और अब यहाँ यूज़ होगा कि डिस्टेंस कांस्टेंट है। मुझे बताओ, अगर आप अप में जा रहे हो तो डिस्टेंस डी है, वापस डाउन से आ रहे हो तो डिस्टेंस डी ही है ना, यानी डिस्टेंस इज व्हाट कांस्टेंट, और डिस्टेंस कांस्टेंट है तो speed is inversely proportional to time. तो क्या स्पीड का रिलेशन निकाल सकते हो? यस, अप में स्पीड क्या होगी? S B minus S W, ten minus six कितना हुआ? फोर। डाउन में क्या होती है? S B plus S W, हमें दोनों पता है, तो इनका एडिशन सिक्सटीन। तो जाने का स्पीड यानी फोर इज टू सिक्सटीन, जाने का स्पीड आने का स्पीड, लेकिन ये किसका हुआ? जाने का अपस्ट्रीम और आने का डाउनस्ट्रीम के स्पीड का रेशियो वन इज टू फोर। तो अगर स्पीड का रेशियो वन इज टू फोर है तो टाइम का उल्टा हो जाएगा ना, four is to one, four is to one, option A. Train तो एक अलग ही दुनिया थी जो इसके पहले आपने देखा, वो तो सारे एक अलग कंसेप्ट फॉर्मूलाज पर क्वेश्चंस थे, लेकिन यस ये कंसेप्ट को लास्ट लेक्चर में आप बिल्कुल यूज किए थे, इसलिए वो देख लेना गाइस। डिस्टेंस कांस्टेंट होने पे टाइम और स्पीड का क्या रिलेशन बनता है? इनवर्स, जितना ज़्यादा स्पीड उतना कम टाइम लगेगा, है ना, तो इनवर्स। तो आपको इंडिविजुअल बोट की स्पीड पता है, स्टिल वाटर की, वाटर की स्पीड पता है, एस बी और एस डब्ल्यू इंडिविजुअली पता है। क्वेश्चन बोल रहा है एक जगह जाकर वापस आने में जो भी टाइम लगेगा, जाने का टाइम और आने का टाइम, उसका रेशो क्या? तो गाइज इतना तो कॉमन सेंस है, जो जाने का डिस्टेंस होगा वही आने का डिस्टेंस होगा, यानी डिस्टेंस इज कांस्टेंट। और क्वेश्चन ने क्लियर बोल दिया कि जाते समय अप है तो जाते समय की स्पीड क्या होगी? S B minus S W four. आते समय डाउन है तो स्पीड क्या होगी? S B plus S W sixteen. तो स्पीड का रेशो क्या हुआ? फोर इज टू सिक्सटीन। लेकिन गलती से भी वन इज टू फोर मत देखना, क्योंकि ये तो स्पीड का रेशो है, क्वेश्चन ने टाइम का पूछा है। जाते समय अप आते समय डाउन, वो क्या हो जाएगा इससे उल्टा, four is to one, option A. Halwa, come on guys, मैंने कहा ना बेसिक चीजें वही रहने वाली जो पिछले क्लास की, इस बार सिर्फ अप डाउन अप डाउन ये नई चीज हो गई। Vijay can row the certain distance downstream in six hour. तो डाउन स्ट्रीम का उसका डिस्टेंस उसने छह घंटे में कवर किया, मतलब time required for downstream is what? Six. And return the same distance. Guys वापिस दिमाग की बत्ती जलाओ, फिर से उसने क्या वर्ड यूज किया है? Same distance.
जितना गया उतना ही आया, जितना गया उतना ही आया, सेम डिस्टेंस। लेकिन इस बार क्वेश्चन ने क्या बोला है, जाते समय डाउन स्ट्रीम था, यानी अगेन कॉमन सेंस, आते समय पक्का क्या रहेगा, अप, क्योंकि ये बोट है टू एंड फ्रो। जाते समय पानी अलोंग था, आते समय अगेंस्ट रहेगा, क्योंकि पानी का डायरेक्शन तो ऐसा ही है ना। तो जब हम जा रहे थे तो वो पानी हमें ढकेल रहा था, जब हम आ रहे आ रहे हैं लेकिन पानी का डायरेक्शन तो ऐसा ही है, यानी वो हमें क्या कर रहा है, रोक रहा है। तो यस, डाउन अप। तो क्वेश्चन ने कहा है कि ये डाउनस्ट्रीम वाला टाइम जो है, डिस्टेंस जो है वो उसने छः घंटे में कवर किया and return the same distance, यानी सेम डिस्टेंस उसने कवर किया नौ, लेकिन ये डेफिनेटली नौ घंटा क्या रहेगा, अपस्ट्रीम वाला टाइम। तो गाइज टाइम का रेशो क्या मिला आपको, टाइम का रेशो मिला टू इज टू थ्री, बराबर टू इज टू थ्री। तो वही स्पीड का रेशो क्या हो जाएगा, स्पीड पहले क्या लिखा है डाउन, फिर स्पीड अप, वो क्या हो जाएगा इससे उल्टा three is to two, three is to two. अब डाउन की स्पीड क्या होती है, S B minus S W, up की क्या होती है, S B plus S W is three is to two. खत्म गाइस, सॉल्व कर लो। क्वेश्चन बोल रहा है stream flow at the rate of three, उसमें आपको एस डब्ल्यू दे दिया है, तो एस बी देख लो, S B minus three, S B, अच्छा ये डाउन है इसलिए यहाँ प्लस आएगा गाइस, उल्टा कर लो क्योंकि ऊपर क्या है स्पीड डाउन, तो यहाँ प्लस यहाँ माइनस, तो S B plus three S B minus three is what, three by two. बस सॉल्व कर लो यार, थ्री इस पूरे ब्रैकेट को, three S B minus nine, two इस पूरे ब्रैकेट को, टू एस बी प्लस सिक्स, फिर टू एस बी इधर आया, three S B minus two S B, S B और माइनस सिक्स इधर चला गया, तो कितना हो गया fifteen, fifteen kilometre per hour is the answer, fifteen kilometre per hour is the answer. चमका क्या गाइस, क्लियर है? वापिस समझा तो एक बार फिर से समझना, क्वेश्चन बहुत ईजी था। क्वेश्चन ने कहा कि भाई विजय नाम का एक इंसान है जो एक डिस्टेंस कितना नहीं पता छः घंटे में कवर करता है डाउन स्ट्रीम में, पहले बोल दिया, मतलब पहले डाउन स्ट्रीम छः घंटे में ये distance and return the same distance, तो डेफिनेटली जब रिटर्न आ रहा है अपस्ट्रीम इन नाइन आवर, तो गाइस टाइम पहले डाउन फिर अप कितना दिया six upon nine two is to three, तो टाइम का रेशियो आपको अगर टू इज टू थ्री पता है तो वही स्पीड का यानी speed down upon speed up का रेशियो क्या हो जाएगा, इससे उल्टा, inverse proportion for same distance. तो टू इज टू थ्री क्या हो जाएगा, थ्री इज टू टू। पिछला क्लास देखना, बहुत अच्छे से रेफरेंस आएगा, जो भूल गए हैं एक बार वापस देख लेना। तो डाउन का एक्चुअल स्पीड क्या होता है, S B plus S W, up का S B minus S W, और स्पीड का रेशियो क्या हुआ इस टाइम के रेशियो के उल्टा, three is to two, two is to three का उल्टा। बस एस डब्ल्यू भी क्वेश्चन ने दे दिया था, थ्री वैल्यू रखा, क्रॉस मल्टीप्लाई किया प्रपोर्शन, और एस बी मिल गया फिफ्टी, खत्म।
<clears throat> Come on, a boat rows 16 kilometre upstream and 30 kilometre downstream taking 5 hour each time. Guys question ने क्लियरली पहले अपस्ट्रीम का, अप द स्ट्रीम यानी अपस्ट्रीम का डिस्टेंस दे दिया है 16 और टाइम दे दिया है 5 आवर। फिर डाउन स्ट्रीम का भी डिस्टेंस दे दिया है 30 kilometre downstream taking 5 hour each time. मतलब ये जो 16 किलोमीटर कवर किया अप में उसके लिए भी 5 घंटे लगे, ये जो 30 किलोमीटर किया डाउन में उसके लिए भी 5 लगे। ऑफ कोर्स ये डाउन स्ट्रीम है ना, तो यहाँ पे पानी भी तो हमें ढकेल रहा है, हेल्प कर रहा है, हमारे साथ ही है, इसलिए ज़्यादा डिस्टेंस कवर हो गया कम टाइम में। यहाँ उतने ही टाइम में कम डिस्टेंस क्यों कवर हुआ, क्योंकि अप था, पानी रोकने की कोशिश कर रहा था। तो गाइस अप स्ट्रीम का डिस्टेंस भी दिया है, टाइम भी दिया है, डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस भी दिया है, टाइम भी दिया है, खेल खत्म, खेल खत्म। अब आपको क्या करना है, आपको करना है speed during upstream is distance upon time, जो कि फॉर्मूला क्या होता है, S B minus S W is three point two. फिर स्पीड ड्यूरिंग डाउन स्ट्रीम इज उसका डिस्टेंस अपॉन टाइम, दोनों में क्लियर बोला है क्वेश्चन ने, फाइव आवर ईच टाइम। तो ये क्या हो गया, S B plus S W is six. यार थोड़ी देर पहले याद है आपने एक ऐसा क्वेश्चन देखा था जहां दो इक्वेशन बने थे, सेम यहाँ पर भी दो इक्वेशन बने, सिर्फ फर्क क्या था, उस क्वेश्चन में डायरेक्ट उसने अप और डाउन की स्पीड दे दी थी तो एक सेकंड में इक्वेशन बन गए थे। यहाँ उसने अप का टाइम डाउन का टाइम दे दिया, उससे स्पीड हमने बनाई। अगेन डाउन में भी अप का डिस्टेंस डाउन का डिस्टेंस दे दिया, बराबर, अप का डिस्टेंस डाउन का डिस्टेंस दे दिया, अप का टाइम डाउन का टाइम दे दिया, तो उससे क्या बनाया हमने, speed of up speed of down, जिसका एक्चुअल फॉर्मूला हमें पता है। और बस ये मिल गया फर्स्ट इक्वेशन, ये मिल गया सेकंड इक्वेशन। वो बोल रहे हैं find the velocity of current. Current मतलब ही क्या होता है, स्ट्रीम, वाटर फ्लो, यानी एस डब्ल्यू निकालने बोल रहा है, और वेलोसिटी यानी स्पीड होती है। तो रेट वेलोसिटी मतलब इस वाले टॉपिक में क्या होती है, स्पीड ऑफ वाटर, करंट यानी। यार सिंपल है, अब दोनों इक्वेशन में क्या कर लो, माइनस कर लो। तो इक्वेशन टू माइनस वन कर लेता हूँ मैं, दो में से वन माइनस करता हूँ, आप उल्टा कर सकते हो, वन माइनस टू कर सकते हो, साइमल्टेनियसली सॉल्व करना है गाइस। तो देखो two minus one, S B minus S B कटा है ना, माइनस कर रहा हूँ इस बार, प्लस नहीं, तो S B minus S B कटा, S W minus minus S W, देखना ये माइनस और ये माइनस क्या हुआ, प्लस, तो S W plus S W two S W, तो ये तो हुआ L H S. Now R H S में भी six minus three point two, two point eight, तो गाइज एस डब्ल्यू कितना हुआ, two point eight upon two, one point four, one point four. हलवा क्वेश्चन था गाइज, यहाँ तक तो सिर्फ डेटा था, ये नहीं भी लिखते तो चलता, आपका बस ये तीन स्टेप था क्वेश्चन, यानी सिर्फ थ्री स्टेप।
उसने अप का डिस्टेंस टाइम दे दिया था, उससे अप की स्पीड मिली डिस्टेंस अपॉन टाइम। डाउन का डिस्टेंस और टाइम डायरेक्टली दे दिया था, उससे डाउन की स्पीड बनी। और अप और डाउन की एक्चुअल स्पीड का फॉर्मूला ये होता है। तो बन गया इक्वेशन, माइनस कर दिया, आपको एस डब्ल्यू मिल गया, है ना। S B minus S B कटा, S W minus minus plus S W, two S W हो गया, और six minus three point two, one, two point eight, तो एस डब्ल्यू मिल गया वन पॉइंट फोर। वही गाइज, अगर आपको स्पीड ऑफ करंट ना पूछते हुए स्पीड ऑफ बोट पूछा होता तो वही करते जो उस वाले क्वेश्चन में किया था, दो क्वेश्चन पहले, जहां हमने दोनों इक्वेशन में ऐड किया था। अगर मुझे एस बी निकालना होता, स्पीड ऑफ बोट निकालना होता, करंट नहीं, तो मैं क्या करता, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देता। तो माइन प्लस एस डब्ल्यू और माइनस एस डब्ल्यू वैसे कैंसिल हो जाते एडिशन में, और S B S B two S B बनता, और इन दोनों का भी एडिशन होता नाइन पॉइंट टू। तो two S B nine point two है, तो वन एस बी कितना, डिवाइड बाय टू कर लो नाइन पॉइंट टू को, फोर पॉइंट सिक्स। ठीक है, तो ये डिपेंड करेगा पूछा क्या है आपको। एस डब्ल्यू पूछा इसलिए माइनस किया है, so that S B S B शहीद, एस डब्ल्यू मिल गया। अगर वही उल्टा होता, सेम डेटा देकर वो अगर एस बी पूछा होता तो हम क्या करते, तो हम एडिशन करते, minus S W plus S W चला जाता, एस बी मिल जाता। और ये मैं इसलिए बता रहा हूँ गाइस क्योंकि ये क्वेश्चन आपको करना है, ये क्वेश्चन अब आपके लिए होमवर्क है, जहां पर आपको अगेन सेम पिछले क्वेश्चन की तरह अपस्ट्रीम का डिस्टेंस और उसका टाइम दिया है, यहाँ पर अगेन डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस और उसका टाइम दिया है, इस बार टाइम भी अलग अलग है, तो अगेन अपस्ट्रीम के डिस्टेंस और टाइम से स्पीड निकाल लो, डाउन स्ट्रीम में भी वही कर लो, तो इक्वेशन बन जाएंगे। और फिर इस बार बोट की स्पीड पूछी है, इस बार बोट की स्पीड पूछी तो क्या करोगे, एडिशन। ठीक है, तो होमवर्क है, बताना है मुझे। एक होमवर्क आपने किसका देखा, ट्रेन का, और एक होमवर्क का बोट और स्ट्रीम का, दोनों होमवर्क, और प्रॉपर कमेंट में लिखना है, होमवर्क वन का ये, होमवर्क टू का ये। कम ऑन गाइस, है ना, तो कमेंट में देखूंगा, don't worry. Now a man row six kilometre per hour in still water, यानी एस बी दे दिया six, river is running four kilometre per hour की स्पीड से। It takes two hour fifteen minute to row a place and back, एक जगह जाकर वापिस आने में, to row a place and back, row a place and back, उसको दो आवर फिफ्टीन मिनट लगे। ये टू आवर फिफ्टीन मिनट क्या बोला है, टोटल टाइम पूरे जर्नी का जाकर आना। और आपको मैंने कहा है जब ऐसी चीजें हो जाए तो पक्का एक बार अप होगा और एक बार डाउन होगा। क्वेश्चन जब बोलेगा तो ले लो, नहीं बोला तो आप अपने मन से किसी को भी अप और डाउन बोल दो। जाते समय अप तो आते समय डाउन, जिसने ऊपर डाउन लिया होगा आते समय अप ले लो। और टोटल टाइम का हिंट दे दिया गाइस टू आवर फिफ्टीन मिनट। सबसे पहले तो यार टू आवर फिफ्टीन मिनट ऐसा टाइम हमें नहीं चाहिए, एक तो पूरा मिनट में दो, पूरा आवर में दो। तो पहले तो इसको मिनट में कर लो। वैसे आपको पता है फिफ्टीन मिनट मतलब पॉइंट ट्वेंटी फाइव आवर होता है, fifteen upon sixty point twenty five hour, तो दो घंटे और पॉइंट ट्वेंटी फाइव घंटे यानी कितना हुआ टू पॉइंट टू फाइव आवर्स। वैसे करो, नहीं तो पहले तो भाई पूरा मिनट में कन्वर्ट कर लो। दो घंटे बच्चा भी बता देगा एक सौ बीस मिनट होते हैं प्लस पंद्रह मिनट, यानी ये कितना हुआ एक सौ पैंतीस मिनट।
मानते हो कि नहीं? दो घंटे 120 plus 15, 135 minute. But 135 minute हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए आवर्स में। तो ये कितना हो जाएगा टोटल टाइम, 2 आवर 15 मिनट, मतलब ही 135 अपॉन 60 आवर। ये हो गया 135 मिनट, तुरंत अपॉन 60 कर दो, आवर में हो गया। 15 के टेबल में दोनों आते हैं, मतलब 15 नाइन ज़ार 135 एंड 15 फोर ज़ार, यानी नाइन बाय फोर। आप चाहे तो इसको 2.25 भी लिख सकते हो या नाइन बाय फोर लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो गाइस क्वेश्चन ने आपको बोट की स्पीड इन स्टील वाटर अलग से दी है, यानी एस बी, स्ट्रीम की स्पीड अलग से दी है, और उसने आपको दी है सबसे शानदार हिंट कि एक जगह जाकर आने में उसको लगे हैं दो घंटे पं-, पंद्रह मिनट, मतलब के नाइन बाय फोर आवर्स, पूरा मिनट में करके डिवाइड बाय सिक्सटी। और अब वो पूछ रहा है how far is the place, ये डिस्टेंस वो पूछ रहा है, ये डिस्टेंस पूछ रहा है। गाइज अगेन आप ऐसे क्वेश्चन पिछले लेक्चर में कर चुके हो, जस्ट पिछले वाले, है ना, याद करो जयश्री वाला क्वेश्चन, मेरे को नाम तक याद है, भूल गए होंगे तो एक बार रिवाइज कर लो। तो वह उसमें हमने वैसे ही किया था, जयश्री घर से ऑफिस गई, ऑफिस से घर आई, जाते समय की स्पीड दे दी थी, आते समय की स्पीड दे दी थी। यहाँ पर भी हम जाने वाली आने वाली स्पीड निकाल सकते हैं, क्योंकि हमें एस बी एस डब्ल्यू पता है। तो जाते समय अप मान लिया माइनस कर लो, आते समय डाउन मान लिया प्लस कर लो। फिर स्पीड का रिलेशन मिला था, है ना, और स्पीड के रिलेशन से टाइम का रिलेशन निकाला था, फिर टोटल टाइम पे अप्लाई किया था, यहाँ पर भी टोटल टाइम पता है। और फिर एक बार हमें डिस्टेंस, सॉरी टाइम इंडिविजुअली मिल गया था, स्पीड इंडिविजुअली पता थी, हमने डिस्टेंस निकाल लिया था। तो एक वो तरीका भी मैंने बताया था, एक बार रिवाइज कर लेना। और उसी में मैंने दूसरा तरीका भी बताया था जिसको इक्वेशन अप्रोच बोला था, कन्वेंशनल अप्रोच बोला था। तो यहाँ पर वो बेटर रहेगा क्योंकि ये फ्रैक्शन में है, टोटल टाइम का रेशियो हम निकाल भी ले तो ये फ्रैक्शन में है, तो अप्लाई करने में और झंझट बढ़ेगी। तो यहाँ पर वो ज़्यादा सही है, बाकी मर्जी आपकी, आप दोनों मेथड से जा सकते हो। जयश्री वाला क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेना, थर्ड वाला लेक्चर। तो गाइज अगर आपको पता है टोटल टाइम नाइन बाय फोर है, लेकिन ये टोटल टाइम दो हिस्सों में बटा है ना, टू फेजेस, एक जाने की एक आने की। जाने की फेज क्या है, अप, यानी टाइम फॉर अप, प्लस आने की फेज टाइम फॉर डाउन, क्योंकि अप जाते समय माना है, डाउन आते समय। और ये कितना हुआ total time nine by four hours. Question ने कहा है total time nine by four hours लगा, फिनिश गाइस। तो यार ये है वो इक्वेशन, सॉल्व कर लो। एस बी मालूम है, एस डब्ल्यू मालूम है, एक जगह जाकर आना, लेकिन बोट है तो पक्का एक बार अप है तो एक बार डाउन है। टोटल टाइम लगा नाइन बाय फोर आवर्स, तो हमने लिख दिया T up plus T down मिला के नाइन बाय फोर। अब टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना है नहीं पता, ये तो हमें निकालना है। How far is the place, ये ए से बी का डिस्टेंस क्या है वो हमने मान लिया डी, तो D upon distance upon speed, लेकिन स्पीड कौन सी आएगी, अप वाली, S B minus S W, six minus four two.
प्लस अगेन जितना डिस्टेंस गया डेफिनेटली उतना ही आया होगा, तो डिस्टेंस डी ही रहेगा, लेकिन ये डाउन वाली स्पीड आएगी S B plus S W ten, finish nine by four. तो यार यहाँ देख लो टू और टेन, तो इस पूरे फ्रैक्शन को फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, फाइव डी प्लस डी, यहाँ पे तो टेन है, यहाँ पर भी टेन आ गया, डिनोमिनेटर कॉमन ले लिया तो कितना हो गया, तो guys six D upon ten is nine by four. अब आप चाहे तो क्या कर लो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या वहीं पे रिड्यूस कर लो, मर्जी आपकी। तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, ये हुआ twenty four D is equal to ninety, तो डी कितना हुआ नाइन्टी अपॉन ट्वेंटी फोर, अगर मैं डिवाइड कर लूँ तो twelve upon forty five and forty five upon twelve कितना हुआ गाइस, अगर आप चाहे तो उसको रिड्यूस करो थ्री थ्री से, या फिर ट्वेल्व का टेबल याद है तो ये कितना हो जाएगा twelve three are thirty six nine zero यानी seven five, three point seven five. How far is the place जो हमने डी माना था गाइस वो कितना आया है थ्री पॉइंट सेवन फाइव किलोमीटर। चमका क्या, समझ में आया क्या? एक बार वापस चमकाऊं, है ना। तो गाइज बहुत इजी था, आपको speed of boat in still water पता था, स्पीड ऑफ स्ट्रीम मालूम थी, और सबसे शानदार हिंट थी कि इट टेक्स 2.15 आवर मतलब 135 मिनट, मतलब ही nine by four hour divide by sixty करने के बाद to row a place and back, जाकर आने का total time nine by four hour. तो इतना तो पक्का, जो जाने का डिस्टेंस वही आने का डिस्टेंस, और ये भी पक्का कि जो एक बार अप होगा तो दूसरी बार डाउन होगा, हमने मान लिया। तो ये क्या हुआ नाइन बाय फोर जाने का टाइम प्लस आने का टाइम इज नाइन बाय फोर, और टाइम का फॉर्मूला जाने का डिस्टेंस अपॉन जाने की स्पीड, अगर अप माना है तो जाने की स्पीड क्या होगी सिक्स माइनस फोर टू, और आने की स्पीड क्या होगी सिक्स पर प्लस फोर टेन। तो distance D upon two plus distance D upon ten is equal to nine by four. Solve किया, आपके सामने आंसर है। बाकी तो सब आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए गाइज, असली क्वेश्चन ये है। जैसे जैसे आप उसमें चैंपियन बनोगे आपका होल्ड आएगा, आप खुद ब खुद ऐसे क्वेश्चन को पेल दोगे। ये डेटा लिखने की, डायग्राम निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए, ठीक है। तो यस गाइस, बढ़ते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। अ मोटर बोट, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, went down the river 14 kilometre. Down the river बोला है, डाउन द रिवर मतलब डाउन स्ट्रीम वाला डिस्टेंस दे दिया है 14 kilometre. Then up the river, up the river बोल दिया मतलब अपस्ट्रीम वाला डिस्टेंस दे दिया है 9 kilometre. It took a total 5 hour for the entire journey. Total 5 घंटे लगे हैं पूरी जर्नी को, वो भी किसके लिए? Find the speed for the entire journey बोला है, मतलब ये सिर्फ डाउन का नहीं टाइम दिया उसने, सिर्फ अप का नहीं दिया, बल्कि इस एंटायर जर्नी को टोटल टाइम लगा है 5 आवर्स।
क्लियर बोला है कि भाई एक बोट है जो 14 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है, 9 किलोमीटर अपस्ट्रीम जाती है, and it took total total 5 hour for the entire journey. Find the speed of river flow, यानी एस डब्ल्यू पूछ रहा है। If the speed of boat in still water is 5, यानी एस बी दे दिया है। तो गाइस बिल्कुल पिछली क्वेश्चन की तरह है, वहां पर भी टोटल टाइम का हिंट था, जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा, यहाँ पर भी टोटल टाइम का हिंट है। फिर वहां पर क्या था, जाना आने का डिस्टेंस सेम था, यहाँ अलग अलग है लेकिन दे दिया है। तो इस टोटल टाइम को हम फिर से इन दो फेज में तोड़ेंगे, वो कुछ तो डाउन स्ट्रीम गया, कुछ तो अपस्ट्रीम आया, है ना। तो जाने का आने का डिस्टेंस अलग अलग दिया है और इस एंटायर जर्नी में उसको लगे हैं टोटल 5 आवर्स। तो क्वेश्चन बोल रहा है what is the speed of boat, what is the river flow का स्पीड, यानी कि एस डब्ल्यू पूछा है। If speed of boat in still water is 5, तो टोटल टाइम आपको गाइस दे दिया है 5 आवर्स, टोटल टाइम भी 5 आवर्स दिया है, जिसको हम लिखेंगे कुछ टाइम अप का यानी टी अप प्लस कुछ टाइम डाउन का, सेम पिछले एग्जाम्पल की तरह T up plus T down is 5। तो टी अप, अप का डिस्टेंस कितना है, अगेन टाइम का फॉर्मूला आपको पता है, स्पीड डिस्टेंस अपॉन स्पीड, है ना। तो डिस्टेंस कितना है अप, हाँ अप का देखो 9 और उसकी स्पीड क्या होती है S B minus S W plus down का डिस्टेंस कितना है 14, S B plus S W is 5। अब मुझे बताओ इसमें से और क्या पता है आपको, एस बी मालूम है, एस बी कितना है, बोट की speed in still water 5 minus S W, तो S W plus 14 upon 5 plus S W. तो यार ये बन गया आपका इक्वेशन। और पता है गाइस, आपको पता है कि अगर आप इसको सॉल्व करोगे कन्वेंशनल अप्रोच से, यानी कि क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए, आप चाहे तो एस डब्ल्यू जो है उसको एक्स भी मान सकते हो, जो एस डब्ल्यू आपको निकालने बोला है उसको आप एक्स मान लो। तो डिस्टेंस आपको मालूम था आपका 9 अपॉन उसकी speed S B minus S W, S B है 5, एस डब्ल्यू एक्स ले लिया। Again time for down, down का डिस्टेंस आपको पता था 14 अपॉन उसकी speed S B 5 S W X. और अगर आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, और अगर क्वाड्रेटिक से बचना है तो go with the option. Quadratic में आप चैंपियन है तो करो, लेकिन फिर भी वो टाइम खाएगा, कितने भी आप चैंपियन हो वो टाइम कंज्यूमिंग है। तो अगर क्वेश्चन ने आपको बोला है find the speed of flow, river flow यानी एस डब्ल्यू, और ये क्वाड्रेटिक बन रहा है, तो बिना क्वाड्रेटिक से सॉल्व करे, use options guys, smart approach, time बचेगा, मेहनत बचेगी।
तो अगर आपको एस डब्ल्यू पूछा है स्पीड ऑफ रिवर फ्लो, तो सारे ऑप्शन चिल्ला चिल्ला कर दावा कर रहे हैं कि मैं एस डब्ल्यू हूँ, मैं एस डब्ल्यू हूँ, लेकिन उसमें से वही एस डब्ल्यू होगा जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, बाकी सब फर्जी। और गाइज वो जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है वो है टू किलोमीटर पर आवर। देखो रख के देख लो, तो जिधर जिधर एक्स है वहाँ पे टू रखो, यानी कि speed of water five minus two three है ना, एक्स की जगह टू, तो फाइव माइनस टू थ्री और फाइव प्लस टू सेवन। क्या फाइव का हिसाब हो रहा है? Three by three, nine by three, three, fourteen by seven, two, बराबर देखो फाइव इज इक्वल टू फाइव। आप चाहे तो वन रख के देख लो, ये कितना हो जाएगा nine upon four and fourteen upon six. तो नाइन अपॉन फोर कितना होता है यार, टू पॉइंट टू फाइव, और फोर्टीन अपॉन सिक्स कितना होता है अगेन टू पॉइंट समथिंग, लेकिन दोनों का एडिशन फाइव होता है नहीं। सेम आप सी रख के देखते, डी रख के देखते, नहीं होता, और उसकी ज़रूरत भी नहीं क्योंकि ऑप्शन बी सेटिस्फाई कर दिया है, और इसलिए वो सही हकदार है एस डब्ल्यू कहलाने का। ये चीज़ भी याद रखो, जब इस तरह क्वाड्रेटिक बनता है ना और जो चीज़ आपको पूछी है वही यहाँ पे एक्स है, तो ऑप्शन का यूज़ आप कर सकते हो, ठीक है। तो क्वाड्रेटिक से जाने से बेटर है कि ऑप्शन यूज़ करो, जहाँ पे एक्स से रखो, जो सेटिस्फाई कर देगा वो जीत गया। और यहाँ पे जीता है टू, आपके सामने जहाँ जहाँ रखा बराबर five is equal to five आया, तो स्पीड ऑफ रिवर फ्लो कितना होगा इस two kilometre per hour. And I rest my case my lord. तो guys this is all about time speed distance का basic concept, average speed, relative speed का एक हल्का सा झलक जो अपने लास्ट क्लास में देखा था, और आज के क्लास में उन कंसेप्ट को यूज करते हुए Boats & Stream अपना अगला तड़का देते हुए upstream downstream, and just थोड़ी देर पहले जो देखा था प्रॉब्लम्स ऑन ट्रेन, सिक्स फॉर्मूलाज लेकिन हलवा, अगर सही कंसेप्ट से जाओ तो। तो एक बार पूरा सेशन रिवाइज करना, सेशन नोट्स ये पूरी सारी बिना देखे ट्राई करना और डीपीपी भी देखना गाइस। और उन डीपीपी में भी अगर अटकोगे तो हम उस पर भी वीडियो सॉल्यूशन लाएंगे, जो कि फर्स्ट डीपीपी पे मैं बहुत ही जल्दी लाइव सेशन ला रहा हूँ। तो stay tuned, bye bye, good day, take care.